Very good evening PW soldiers, कैसे हैं आप सब लोग? I hope you are well. And my dear friends, आज हम बात करने वाले हैं किसकी? TCP header. So TCP is really one of the very very important concept my dear friends, ठीक है। आज हम बात करेंगे किसकी? टीसीपी हेडर की, और इसके साथ साथ wrap around time. Wrap around time पे दोस्तों लास्ट ईयर एक टू मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था, तो रैप अराउंड टाइम का जो क्वेश्चन पूछा गया था उस क्वेश्चन को भी क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। और जो सुपरनेटिंग की जो हमारे पास टॉपिक बच गया था दोस्तों, ठीक है, जो लेक्चर नंबर टेन ऑलरेडी था, हमने कल कवर किया था, जो भी हमारे पास क्लासफुल एड्रेसिंग का बच गया था उसका मैं आपको जल्दी ही, यानी कल, कल तो नहीं परसों आपको वो प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो वो जो टॉपिक था, because sequence हमारा क्या हो जाता, खराब हो जाता, जो स्टूडेंट्स बाद में रिकॉर्डेड देखेंगे, तो इसलिए मैंने ये लेक्चर नंबर ट्वेंटी टू क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। और वो जो टॉपिक है जो बचा हुआ है वो टेन जो लेक्चर था उसके नीचे वो लेक्चर दोस्तों आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा जल्दी से। तो फटाफट से एक बार ज्वाइन कर लो दोस्तों, उसके बाद सेशन को क्या करते हैं, कंटिन्यू। दोस्तों यहां से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, जिस टॉपिक को आज हम क्या करने जा रहे हैं, कवर करने जा रहे हैं। और कल हम बात करेंगे किसकी, कंजेशन कंट्रोल की। कंजेशन कंट्रोल भी बेहतरीन टॉपिक है, ठीक है। और वहां से भी ऑलमोस्ट चांसेस ये होते हैं कि एक क्वेश्चन एवरी ईयर टू मार्क्स का कंजेशन कंट्रोल से पूछा जाता है। तो आज हम टीसीपी हेडर और रैप अराउंड टाइम पढ़ लेते हैं और उसके बाद कंजेशन कंट्रोल की क्या करेंगे, बात करेंगे, ठीक है। तो good evening all of you, जल्दी से एक बार ज्वाइन कर लो। यह है लेक्चर नंबर ट्वेंटी टू दोस्तों, ऑलरेडी ट्वेंटी वन लेक्चर क्या हो चुके हैं दोस्तों, कंप्लीट हो चुके हैं। और कैसे हैं आप सब लोग, एक बार फटाफट से बता दीजिए, उस सेशन को क्या करते हैं, कंटिन्यू करते हैं। जल्दी से एक बार जुड़ जाओ, तो उसके बाद सेशन को क्या करते हैं दोस्तों, कंटिन्यू करते हैं। फ्रेगमेंटेशन के होमवर्क का जो क्वेश्चन है उनके आंसर मैं आपको रिप्लाई में कमेंट बॉक्स में दे दूंगा दोस्तों। एक्चुअली समय हमारे पास बहुत कम है, ठीक है, because आपको भी सारे सब्जेक्ट क्या करने हैं, कवर करने हैं Crash Course में, ठीक है। तो समय कम है, ऑलरेडी मैं आप इतने सारे लेक्चर्स आपको computer networks के देने वाला हूं, तो जो भी क्वेश्चंस बच गए थे उन क्वेश्चंस का मैं आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कर दूंगा और उन क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस कमेंट बॉक्स में क्या कर दूंगा, प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है, ठीक है। हाँ, टॉपिक सारे होंगे, टॉपिक की आप टेंशन मत लो, ठीक है। मंडे से आपको ऑपरेटिंग सिस्टम स्टार्ट होगा, लेकिन जो भी टॉपिक्स computer networks के बच जाएंगे उसके लिए दोस्तों मैं आपको मैराथन सेशन क्या कर रहा हूं, प्लान कर रहा हूं, यानी संडे में चार घंटे का मैराथन लेने वाला हूं एवरी संडे, और आपका सिलेबस क्या कर दूंगा, कंप्लीट कर दूंगा। तो आपको टेंशन लेने की उसकी सिलेबस के रिगार्डिंग बिल्कुल भी आप टेंशन मत लो, पूरा सिलेबस जो मैं आपको बोला था वो सिलेबस आपको क्या कराया जाएगा, कवर कराया जाएगा। जो भी सिलेबस जितना भी मैक्सिमम कवर कर सकते हैं Crash Course में वो करेंगे कवर, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, जहां से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, उनको कवर नहीं करेंगे, लेकिन सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स Crash Course में क्या होंगे, कवर होंगे, ठीक है।
और कोई इश्यू भाई? तो आई होप सब लोग मेरे बारे में तो जानते होंगे। I am Ankit Doila. आज हम पहले हम बात कर लेते हैं किसकी दोस्तों, टीसीपी हेडर की। तो टीसीपी हेडर देख रहे हो दोस्तों हमारे पास ये क्या है, टीसीपी हेडर, ठीक है। अब यहां पहले हमारे पास टीसीपी हेडर समझ लेते हैं क्या। तो एक बात बताओ छोटी सी, हमारे पास भाई एप्लीकेशन जो लेयर होती है, एप्लीकेशन लेयर पे पैकेट का नाम, जो एप्लीकेशन लेयर है, एप्लीकेशन लेयर पे हमारे पास पैकेट का नाम क्या होता है, मैसेज। पेन का कलर आज कैसे हो रहा है, ये है हमारे पास एप्लीकेशन लेयर, और एप्लीकेशन लेयर पे पैकेट का नाम हमारे पास क्या होता है, मैसेज। और एप्लीकेशन लेयर हमारे पास पैकेट किसको फॉरवर्ड करती है भाई, एप्लीकेशन लेयर। एप्लीकेशन लेयर हमारे पास पैकेट फॉरवर्ड करती है किसको, ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक है। हाँ सर, एक वीडियो 2024 पेड बैच में how to manage crash course. हाँ पेड बैच में मैं आने वाला हूँ जल्दी ही, पेड बैच में क्लास लेने वाला हूँ, ठीक है। और एप्लीकेशन लेयर किसको भेजती है, ट्रांसपोर्ट लेयर को हमारे पास, किसको भेजती है हमारे पास, ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर हमारे पास क्या काम करती है दोस्तों, हमारे पास यहाँ पे एच वन हेडर क्या कर लेती है, अटैच कर लेती है। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या काम करती है, एच वन हेडर क्या कर लेती है, यहाँ पे अटैच कर लेती है। और जो दोस्तों टीसीपी है ना हमारे पास, वो टीसीपी हमारे पास किस लेयर पे प्रेजेंट होता है, टीसीपी और यूडीपी ट्रांसपोर्ट लेयर पे क्या होते हैं दोस्तों, तो यानी जो मेरे पास ये हेडर है ना, ये टीसीपी का हेडर है। तो टीसीपी हमारे पास किस लेयर पे, ट्रांसपोर्ट लेयर पे। तो यानी अल्टीमेटली मैं क्या कह सकता हूं, हमारे पास ये एच वन हेडर है। ये कौन सा हेडर है, एच वन हेडर है। यानी एच वन हेडर के अंदर ये सारे फील्ड्स दोस्तों क्या हैं, प्रेजेंट हैं। तो इस एच वन हेडर के अंदर ये सारे फील्ड्स दोस्तों क्या है हमारे पास, यहाँ से प्रेजेंट है ये सारे फील्ड्स। ये बात क्लियर है। अब देखो यहाँ पे हमारे पास ये 16 बिट लिखा है, 16 बिट लिखा है। तो जो सोर्स पोर्ट हमारे पास है दोस्तों, वो सोर्स पोर्ट कितने बिट का है मेरे पास, 16 बिट का सोर्स पोर्ट है। ये कितने बिट का है, 16। डेस्टिनेशन पोर्ट भी मेरे पास कितने बिट का है, 16 बिट का। तो सबसे पहले हमारे पास हम ये कहानी समझ लेते हैं भाई। ओवरऑल मेरे पास इस रो की यदि मैं बात करूं, ये रो कितने बिट की हो जाएगी, 32। 32 बिट का मतलब है मेरे पास ये 4 बाइट की होगी हमारे पास ओवरऑल। ये 32 बिट या हम क्या कह सकते हैं हमारे पास ये 4 बाइट, 4 बाइट।
32 बिट, या हम क्या कह सकते हैं ये 4, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं दोस्तों, यहां सबसे पहले हम ये कर लेते हैं कि यानी हमारे पास जो पूरा ये सारी रो है हमारे पास, जो भी हमारे पास ये हेडर है, इसको समझ लेते हैं पहले कहानी, ठीक है। यहां से सीक्वेंस नंबर फील्ड है दोस्तों, ये मेरे पास 32 बिट का है, यानी सीक्वेंस नंबर फील्ड की बात की जाए 32 बिट का, यानी मैं क्या कह सकता हूं हमारे पास ये हमारे पास 4 बाइट का है। ये जो नेक्स्ट रो मेरे पास है भाई, ये एक्नॉलेजमेंट नंबर ये कितने बिट का है, ये एक्नॉलेजमेंट नंबर भी 32 बिट का है, तो यानी हमारे पास ये भी हमारे पास रो जो है ये मेरे पास 4 बाइट की। उसके बाद हमारे पास क्या है दोस्तों, ये जो हमारे पास 4 बिट का है हेडर लेंथ, ये 6 बिट मेरे पास रिजर्व है, ये फ्लैग है U R G, A C K, P S H, R S T, SYN और फिन। तो ये 4 बिट हो गई, 4 प्लस 6 ये रिजर्व है, कितनी हो गई 10, और ये 6 कितनी हो गई 16। और ये हमारे पास जो विंडो साइज और एडवर्टाइजमेंट विंडो, ये मेरे पास 16 बिट। किसी किसी बुक में हमारे पास क्या लिखा है विंडो साइज, कहीं कहीं क्या लिखा है एडवर्टाइजमेंट विंडो। तो ये भी मेरे पास कितनी बिट हो गई भाई, 32 बिट हो गई। तो 32 बिट का मतलब है मेरे पास 4 बाइट। तो ये रो भी मेरे पास फोर्थ रो भी कितने बाइट की हो गई, 4 बाइट की। यहां से यदि हम चेकसम की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे, चेकसम की, तो चेकसम भी मेरे पास दोस्तों 16 बिट का है, और ये मेरे पास अर्जेंट पॉइंटर, ये भी मेरे पास कितने बिट का है, 16 बिट का। यानी ये जो हमारे पास फिफ्थ रो है ये भी कितने बिट की है, 32 बिट की है। तो 32 बिट का मतलब क्या है दोस्तों, 4 बाइट। तो ऊपर की 5 रो की यदि हम बात करें, 4 बाइट इंटू 5, 5 रो है और एक रो कितने बाइट की है, 4 बाइट की है। तो यानी ये कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया मेरे पास 20 बाइट। ये कितना हो गया मेरे पास 20 बाइट, ठीक है। एक सेकंड भाई वेट कर लो, क्या है, हाँ ठीक है। अब यहां से हमारे पास दोस्तों है क्या एक्चुअली, यानी हमारे पास 20 बाइट का जो हेडर है ना, 20 बाइट का हेडर, यहां से यहां तक की यदि मैं बात करूं, यहां तक, ये 20 बाइट का हेडर जो है ना दोस्तों, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, ये 20 बाइट का हेडर क्या है, फिक्स्ड है। 20 byte header, 20 byte header fix. यानी कहने का मतलब क्या है दोस्तों, जो पहली 20 बाइट की स्पेस है यहां तक, वो फर्स्ट 20 बाइट की जो स्पेस है वो ऑलरेडी पीसेस में डिवाइडेड है और हर एक पीस का कोई ना कोई नाम है। और यहां से हमारे पास ये ऑप्शंस है, यानी ये जो हमारे पास 40 बाइट है ना यहाँ पे, ये हमारे पास 40 बाइट जो है वो वेरिएबल है। ये क्या है हमारे पास 40 बाइट वेरिएबल।
यानी मैं क्या कह सकता हूं दोस्तों, यहां से यह कह सकता हूं कि ये 40 बाइट की जो स्पेस है ये फ्रीली अवेलेबल है, आप इसको अपने हिसाब से क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। यदि आपको एक्स्ट्रा की रिक्वायरमेंट है, 20 बाइट के हेडर से काम नहीं चल रहा है, आपको जितने फील्ड्स अवेलेबल हैं ऑलरेडी इससे ज्यादा फील्ड्स की रिक्वायरमेंट है, तो आप इस 40 बाइट की स्पेस का क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। किसके लिए, फ्यूचर के लिए। इसलिए हमारे पास ये स्पेस क्या थी, रिजर्व। तो ऑप्शन में यदि आपको रिक्वायरमेंट नहीं है यहां से एक सिंगल बाइट की भी, जो स्पेस 40 बाइट की फ्रीली अवेलेबल है, यदि आपको सिंगल बाइट की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है तो यहां से आप मिनिमम जीरो चूज कर सकते हो। ऑप्शन से क्या ले लिया आपने, जीरो। मैक्सिमम कितना ले सकते हो यहां से हमारे पास, 40। मैक्सिमम कितना ले सकते हो, 40 बाइट। यहाँ 40 बाइट की फ्री स्पेस अवेलेबल है, आप यदि चाहो तो इसके 40 के 40 बाइट को यूज कर सकते हो, यदि आप नहीं चाहते यूज करना तो यूज मत करो। तो आप बताओगे मिनिमम हेडर साइज कितना होगा भाई? Line coding, block coding, screaming please, best C N teacher, thank you, thank you so much. बताओ भाई मिनिमम हेडर साइज, भाई मिनिमम हेडर साइज कितना होगा? मिनिमम हेडर साइज यहां से यदि मैं आपसे बात करूं दोस्तों कि मिनिमम हेडर साइज एक बार बता दो, तो मिनिमम हेडर साइज क्या होगा भाई? भाई 20 बाइट की तो ये क्या है, फिक्स है, 20 बाइट का हेडर तो ऑलरेडी फिक्स है, ये तो आपको हर पैकेट के साथ अटैच करना ही पड़ेगा <clears throat> और बाकी आपकी मर्जी है। तो 20 बाइट का हमारे पास, और यहां से ऑप्शन से आप जीरो भी चूज कर सकते हो, मान लो मैंने जीरो चूज कर लिया तो मिनिमम हेडर साइज कितना होगा, 20 बाइट का रहेगा। और यदि मैक्सिमम हेडर साइज की बात की जाए तो कितना होगा भाई, आप बताओ मैक्सिमम हेडर साइज कितना होगा? मैक्सिमम हेडर साइज हो जाएगा मेरे पास 20 बाइट तो फिक्स है, प्लस 40 बाइट का आपने ऑप्शन से ले लिया, तो दोस्तों कितना हो गया मेरे पास, ये 60 बाइट का। यहां तक बात क्लियर है? तो मिनिमम हेडर साइज 20 बाइट <clears throat> सॉरी और मैक्सिमम 60 बाइट। देखो header size is not fixed, header का साइज यहां पे फिक्स नहीं है, it can be very in between 20 and 60। जब हेडर का साइज फिक्स नहीं है, 20 से 60 के बीच में कुछ भी हो सकता है, सेंडर 20 से 60 के बीच में कुछ भी अटैच कर सकता है, तो रिसीवर को कैसे पता चलेगा कि एक्चुअल हेडर का साइज कितना है, 20 बाइट है, 30 बाइट है, 40 है, 50 है, 60 है। It can be any number in between 20 and 60 byte, यहां से मिनिमम 20 मैक्सिमम 60। तो यानी हमारे पास एक्चुअल हेडर का साइज कितना होगा, इसके लिए हमको एक फील्ड की रिक्वायरमेंट होगी, जो मैं आपको ऑलरेडी IPv4 हेडर में क्या कर चुका हूं, बता चुका हूं। भाई एक फील्ड की रिक्वायरमेंट होगी। यदि फिक्स होता, 20 बाइट का हेडर फिक्स होता, तो सेंडर रिसीवर दोनों को पता होता कि हर एक पैकेट के साथ 20 बाइट का हेडर है, तो किसी फील्ड की रिक्वायरमेंट नहीं थी। तो इसीलिए हमारे पास यहाँ पे एक फील्ड अवेलेबल है, जिस फील्ड का नाम है दोस्तों एच एल। एच एल का मतलब है हेडर लेंथ।
तो हेडर का साइज भी 20 बाइट है, 30 बाइट है, 40 से 50 से 60 है, वो हम इंफॉर्मेशन कहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिख के भेजेंगे। तो जो इंफॉर्मेशन इस हेडर में यहाँ पे लिख के भेजेंगे तो रिसीवर को क्या हो जाएगा, उससे आइडिया हो जाएगा कि एक्चुअल हेडर का साइज कितना है। ये बात क्लियर है? <coughs> क्लियर है भाई? बताओ फटाफट। तो यार एक बात बताओ छोटी सी, हमारे पास जो हेडर लेंथ फील्ड गिवन है, एचएल का मतलब है हेडर लेंथ, ये कितने बिट का फील्ड है भाई बताओ फटाफट, ये कितने बिट का फील्ड है बताओ फटाफट। ये 4 बिट का फील्ड है, 4 बिट। तो आप बताओगे 4 बिट से भाई मैक्सिमम नंबर कितना लिखा जा सकता है? 4 बिट से मैक्सिमम नंबर कितना लिखा जाएगा? मैक्सिमम नंबर लिखा जाएगा 4 की 4 बिट को क्या कर दो, 1 कर दो। तो यही तो हमारे पास ऑप्शन है, 4 की 4 बिट को 1 कर दो तो ये कितना होगा, 15। या हमारे पास 4 बिट से मैक्सिमम नंबर क्या लिखा जाएगा, 2 पावर 4 माइनस 1, सिंपली मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। तो यानी सेम कहानी हमारे पास जैसा कि IPv4 हेडर में था, यही सेम कहानी इसकी भी है। इस फील्ड के अंदर जो मैक्सिमम वैल्यू आप लिख सकते हो कितनी लिख सकते हो, 15। और मैक्सिमम हेडर साइज कितना हो सकता है, 60। मैक्सिमम हेडर साइज 60। तो यदि यहां से हमारे पास मैक्सिमम हेडर साइज की बात की जाए दोस्तों, क्या बात की जाए, मैक्सिमम हेडर साइज, तो मैक्सिमम जो हेडर साइज होगा मेरे पास वो क्या होगा, 60। तो क्या करेंगे भाई, 60 को, जो 60 है उसको किस में फिट करना है, यहां पे फिट करना है। इसमें सबसे बड़ा नंबर क्या लिख सकते हैं, 15। <laughs> जो 60 बाइट है मैक्सिमम हेडर साइज 60, वो किस में फिट करना है, 15 में। तो क्या स्केलिंग फैक्टर का यूज किया जाए, एक्स के 60 जो है 15 बन जाए। सिंपल सी बात है, 4 से डिवाइड करेंगे 60 बाई 4, तो क्या हो जाएगा, ये 15 बन जाएगा। तो यानी 4 क्या है मेरे पास यहाँ पे, स्केलिंग फैक्टर है। 4 क्या है, स्केलिंग फैक्टर है। क्लियर है बात? अब देखो कैसे करेंगे हम, करेंगे क्या सर, ये समझने वाली बात है। यार ये डिस्टर्बेंस कहाँ से हो रहा है बार बार? आपको कोई डिस्टर्बेंस की आवाज आ रही है क्या भाई? एक सेकंड वेट करो। अरे ये डिस्टर्बेंस हो रहा है पीछे, क्या खटर खटर क्या हो रहा है, वो पूरा डिस्टर्ब हो रहा है।
हम्म, ओके ठीक है। हाँ मुझे बहुत ज़्यादा हो रहा है बिकॉज यहाँ ऊपर कोई काम चल रहा है, लेकिन वो काम बंद हो जाएगा दो मिनट में, ठीक है। हम सेशन को कंटिन्यू करते हैं। तो देखो हेडर साइज और एक हम क्या ले लेते हैं दोस्तों, हेडर लेंथ फील्ड। तो जो सेम कहानी मैंने आपको किसमें बताई थी दोस्तों, हमारे पास IPv4 हेडर में बताई थी ना, वही सेम कहानी यहाँ पे होगी। हेडर लेंथ फील्ड लिख लेते हैं, HLF, हेडर लेंथ फील्ड। तो यार हेडर का साइज यदि मेरे पास 20 बाइट का है ना, 20 बाइट का हेडर साइज है, तो इसको क्या करो, 4 से डिवाइड करो, और 4 से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, 5। तो हेडर लेंथ जो फील्ड है ना, उस हेडर लेंथ फील्ड में क्या लिखेंगे, नहीं प्रीवियस पे डिपेंड नहीं है, तो क्या लिखेंगे हमारे पास 5, 5 4 बिट से कैसे लिखा जाएगा, 0 1 0 1। ये ऐसा हम IPv4 हेडर में बता चुके थे। यदि हेडर का साइज मेरे पास 32 बाइट होगा तो इसको किससे डिवाइड करेंगे, 4 से डिवाइड करेंगे, कितना होगा, 8। तो 8 को 4 बिट से कैसे लिखेंगे, 1 ट्रिपल जीरो। उसके बाद हम बात कर लेते हैं क्या, 40 बाइट का यदि हेडर है, डिवाइड बाई 4 तो कितना आया मेरे पास, 10। तो 10 को कैसे लिखेंगे, 1 0 1 0। यदि हमारे पास हेडर साइज 60 बाइट का है, डिवाइड बाई 4 कितना आएगा, 15। 15 को कैसे लिखेंगे, 4 बिट से हमारे पास 4 1। ये बात वैसे ऑलरेडी हम किसमें बता चुके हैं दोस्तों, आपको ऑलरेडी IPv4 हेडर में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। यहां तक कोई समस्या किसी को है क्या भाई? <clears throat> ये क्लियर है सर? हेडर का साइज 30 बाइट होगा यदि, तो क्या करेंगे, पैडिंग का यूज करेंगे, वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं भाई। IPv4 हेडर आपने पढ़ा है, यदि हेडर का साइज हमारे पास 30 बाइट हुआ तो 30 डिवाइड बाई 4 कितना होगा, 7.5, तो उसमें 2 बाइट पैड करेंगे, ठीक है, ऑप्शन का यूज करके उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे, तो इसमें हम यहाँ पे टाइम वेस्ट अपना नहीं करना चाहते, ठीक है ज्यादा। तो ये हमारे पास हो गया। उसके बाद हमारे पास क्या है, सोर्स पोर्ट 16 बिट का है दोस्तों, और डेस्टिनेशन पोर्ट क्या है, 16 बिट का, बिकॉज जो डिस्कशन ऑलरेडी हो चुका है उस डिस्कशन में टाइम वेस्ट नहीं करते। Source port 16 bit, destination port 16, ठीक है, ये भी हमारे पास 16 बिट का है। तो यार हमारे पास जो सोर्स पोर्ट है 16 बिट का, डेस्टिनेशन पोर्ट कितने का है, 16 बिट का। तो नहीं, पोर्ट नंबर जो मेरे पास है वो पोर्ट नंबर मेरे पास 16 बिट का है, 16 बिट। अब आप ये बताओ यार दोस्तों, 16 बिट की मैं रेंज निकालूं, पहला नंबर क्या आएगा 0, और मैं सबसे बड़ा नंबर क्या आएगा, मैक्सिमम नंबर 16 बिट से 2 पावर 16 माइनस 1, यानी 0 टू 65,535, पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस।
इसकी रेंज क्या हो जाएगी? जीरो से पैंसठ हजार पांच सौ पैंतीस, किसकी? पोर्ट नंबर्स की, सोर्स पोर्ट हो या डेस्टिनेशन पोर्ट हो, ठीक है। अब यहां से हमारे पास एक्चुअली क्या है भाई, पोर्ट नंबर क्या है हमारे पास, ये समझ लेते हैं। देखो यहां से हमारे पास जीरो से sixty five thousand five hundred thirty five तक क्या है, ये पोर्ट नंबर्स हैं। पोर्ट नंबर किसको असाइन होता है भाई, कोई बताओगे? प्रोसेस के लिए। भाई कोई कंप्यूटर है, एक से ज्यादा रनिंग प्रोसेस हो सकते हैं एट ए टाइम, तो उस रनिंग प्रोसेस को आइडेंटिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, पोर्ट नंबर्स का यूज करते हैं। उसमें बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाने की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। इनकी यदि बात की जाए रेंज की, तो दोस्तों हमारे पास जीरो से वन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, ये मेरे पास वेल नोन पोर्ट नंबर है, well known port number assigned and control by IANA, assigned and control by IANA, control by IANA, internet assigned number authority. Sir well known port number का मतलब क्या है? जैसे कि हमारे पास देखो दोस्तों, एक्चुअली हमारे पास क्या है, जीरो से वन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक ये सारे वेल नोन पोर्ट नंबर्स हैं। जैसे कि एस एम टी पी कौन सा पोर्ट नंबर यूज करती है दोस्तों, बताओगे भाई? S M T P, S M T P uses the port number twenty five, H T T P uses the port number eighty, और एफ टी पी, एफ टी पी क्या काम करती है हमारे पास, दो पोर्ट नंबर यूज करती है। एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल में पढ़ेंगे हम डिटेल में, ट्वेंटी और twenty one. D N S port number fifty three, ठीक है। हाँ, हर प्रोसेस को अलग पोर्ट नंबर होगा, बिल्कुल। यदि एक कंप्यूटर है उसमें चार रनिंग प्रोग्राम है तो हर एक रनिंग प्रोग्राम को एक अलग पोर्ट नंबर होगा। ये हम ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं यार, क्लास में पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो यानी हमारे पास वेल नोन पोर्ट नंबर का मतलब क्या है, जैसे कि हमारे पास एसएमटीपी, हमारे पास मेल सेंड करने के लिए किस प्रोटोकॉल का यूज करते हैं, SMTP, simple mail transfer protocol. तो इसको पोर्ट नंबर क्या असाइन है, कौन सा पोर्ट नंबर है, ट्वेंटी फाइव। यहां से HTTP, hyper text transfer protocol, किसके लिए क्या है, एट्टी। फाइल ट्रांसफर करने के लिए पोर्ट नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन। डीएनएस क्या काम करता है हमारे पास, domain name to ip address, इसका पोर्ट नंबर क्या है, फिफ्टी थ्री। तो एक्चुअली में हमारे पास हर एक सर्विसेज के लिए ये वेल नोन सर्विसेज हैं, जीरो से one thousand twenty three according to I A N A, zero से वन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर सर्विसेज क्या हैं, वेल नोन सर्विसेज हैं। और हर सर्विस के लिए एक पोर्ट नंबर क्या है दोस्तों, असाइन। किसने असाइन किया है, assigned and control by I A N A, internet assigned number authority, ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। जैसे कि एक बात बताओ, कुछ कॉन्टैक्ट नंबर्स हमारे पास वेल नोन कॉन्टैक्ट नंबर है, वन हंड्रेड फॉर पुलिस।
102 well known port number है, 108 वेल नोन कॉन्टैक्ट नंबर है। ये किसने असाइन किया 100 फॉर पुलिस? गवर्नमेंट ने असाइन किया ना। तो जैसे कुछ कॉन्टैक्ट नंबर्स हमारे पास वेल नोन कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं, सेम एज इट इज कुछ पोर्ट नंबर्स मेरे पास क्या है, वेल नोन पोर्ट, और जिनकी रेंज मेरे पास क्या है 0 से 1023 तक। और ये हमारे पास किसने असाइन किए हैं ये, कि ये इसके लिए है कि H, H, S M T P 25 use करेगा, H T T P 80 use करेगा, एफ टी पी 20 और 21 यूज करेगा, या डी एन एस 53। ये किसने असाइन किया? I A N A, internet assigned number authority. Clear है? बताओ फटाफट। <clears throat> ये बात क्लियर है भाई? फटाफट बताओ तो आगे बढ़ा जाएगा। ये बात क्लियर है? बताओ फटाफट, तो आगे बढ़ते हैं। क्लियर है? गुड गुड। नाउ उसके बाद हमारे पास क्या है दोस्तों, 1024 से उनचास एक सौ इक्यावन तक, ये क्या है हमारे पास? रजिस्टर्ड पोर्ट नंबर है, रजिस्टर्ड पोर्ट नंबर, और इनको ये भी बोल सकते हैं रिजर्व्ड। ये हमारे पास क्या रजिस्टर्ड पोर्ट नंबर है और रिजर्व्ड पोर्ट नंबर है, ठीक है। यानी दोस्तों एक्चुअल में क्या है, ये पोर्ट नंबर्स हमारे पास रिजर्व हैं, neither assigned nor control by IANA, ना तो आईएनए ने इनको असाइन किया है ना कंट्रोल इनकी इसके हाथ में है। ये क्या है, सिर्फ हमने क्या कर रखा है, इनको रजिस्टर कर रखा है, ठीक है बात। अब इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों हमारे पास यहां से 49152 कहां तक, 65,535। ये सिर्फ क्या है, ये रजिस्टर्ड है। ये मेरे पास है dynamic port number, dynamic port number. इनके बारे में आगे हम डिटेल में जा सकते थे लेकिन जाएंगे नहीं बिकॉज कोई फायदा नहीं है। ये पोर्ट नंबर्स जो मेरे पास हैं ये फ्रीली अवेलेबल हैं पोर्ट नंबर, यानी हमारे पास ये पोर्ट नंबर किसी भी प्रोसेस को क्या कर सकते हैं, हो सकते हैं, असाइन हो सकते हैं। जो भी वेल नोन सर्विसेज हैं उनके लिए पोर्ट नंबर्स मेरे पास क्या है, 0 से 1023। यहां से ये क्या है, रजिस्टर्ड पोर्ट नंबर और रिजर्व है 1024 से उनचास एक सौ इक्यावन तक, और ये मेरे पास क्या है, डायनामिक पोर्ट नंबर। सिर्फ इतना आप क्या रखो, याद रखो Crash Course के हिसाब से। बात क्लियर है? कोई दिक्कत परेशानी यहां तक बताओ फटाफट।
अब देखो आगे बढ़ जाते हैं, यहां पे लिखा भी है, क्या लिखा है भाई, पॉइंट पढ़ लेते हैं। This is the 16 bit field that defines the port number of the application program in the host that is sending the segment, sending the segment. यानी हमारे पास ये सोर्स पोर्ट क्या है, जो भी सेंडर है उसका पोर्ट नंबर, और डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर क्या है, it is a 16 bit field that defines the port number of the application program in the host that is receiving the segment. तो यानी सोर्स पोर्ट क्या है, सेंडर का पोर्ट नंबर है, और हमारे पास डेस्टिनेशन पोर्ट क्या है, रिसीवर का पोर्ट नंबर है। ये बात क्लियर है भाई? फटाफट बता दो एक बार, यहां तक क्लियर है चीज, तो आगे बढ़े। चलो यहां से ये सब चीजों का कोई फायदा भी नहीं है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं सीक्वेंस नंबर की, जो चीज इंपॉर्टेंट है उसे फोकस करते हैं, ठीक है। सीक्वेंस नंबर 32 बिट का, एक्नॉलेजमेंट नंबर 32 बिट का है। अब यहाँ पे सीक्वेंस नंबर देख लो भाई, हमारे पास क्या है, क्या लिखा है यहाँ पे। It is a 32 bit field defines the sequence number of the first data byte. मतलब क्या है sequence number, first data byte. Actually दोस्तों एक बात ध्यान रखना आप कि जो टीसीपी है ना, TCP is a byte stream protocol, every byte is associated with sequence. IP क्या है, IP is a packet stream protocol, every packet is associated with sequence number. ये बात ऑलरेडी हम क्या कर चुके हैं, आपको बता चुके हैं। चलो अब यहां से एक एग्जांपल लेते हैं यार, और एग्जांपल के थ्रू क्या करते हैं, समझते हैं, तो आपको ज्यादा अच्छे से बातें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। एग्जाम्पल लेना बहुत जरूरी है, उसके बाद आपको ये सीक्वेंस नंबर वाला पार्ट भी क्लियर हो जाए। चलो तो ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, अभी टीसीपी क्या है, बाइट स्ट्रीम प्रोटोकॉल है। आप नोट भी कर लो चाहे कहीं, ये TCP is a byte stream protocol, that is every byte is associated with one sequence number, ठीक है। अब यार यहां से यदि मान लो हमारे पास कुछ हेडर है, ये हेडर छोड़ दो यहाँ, ठीक है, मान लो हमारे पास ये डेटा है और यहाँ पे डेटा में हमारे पास 100 बाइट है, कितनी बाइट है, 100 बाइट, 100 बाइट का हम कोई डेटा भेज रहे हैं, ठीक है। अब जब यहां से हम 100 बाइट्स का डेटा भेज रहे हैं तो ये हमारे पास बाइट्स हैं, सपोज ये कोई बाइट्स हैं, ये कोई बाइट्स हैं, ये कोई बाइट्स हैं, ये कोई बाइट्स हैं, ये कोई बाइट्स, ठीक है। तो यानी हमारे पास क्या है, TCP byte stream protocol, every byte is associated with sequence number. हर एक बाइट का क्या होगा, एक सीक्वेंस नंबर। तो यार यहां से सपोज मैंने पहली बाइट का सीक्वेंस नंबर यदि 100 लिख लिया, तो नेक्स्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर कितना होगा, 101। हर एक बाइट को एक सीक्वेंस नंबर असाइन करें। नेक्स्ट बाइट का कितना होगा, 102, डॉट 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 डॉट। आप मुझे ये बताओ, यदि डेटा में मेरे पास 100 बाइट्स हैं तो लास्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर कितना होगा भाई, 199। तो सिर्फ एक मतलब समझ लो, यदि मैं 100 बाइट सेंड कर रहा हूं तो इसका मतलब 100 सीक्वेंस नंबर मेरे पास खर्च होगा। क्लियर है बात? हर एक बाइट को, यानी 199 हो जाएगा, सिंपल सी बात है यार। यदि मैं जीरो से शुरुआत करता हूं तो 10 बाइट भेजूंगा तो लास्ट का कितना होगा, 9। जीरो से 99 कितना होता है, 100। तो 100 से स्टार्ट किया तो लास्ट क्या हो जाएगा, 199। अब एक बात बताओ, मान लो ये कोई सेगमेंट है, कोई सेगमेंट मैं सेंड करना चाहता हूं, जब मैं सेंड करूंगा यहां पे तो यार इस पैकेट के साथ हेडर तो जाता ही है, डेटा के साथ क्या जाएगा, हमेशा हेडर जाएगा। It is a byte stream protocol, यानी एवरी बाइट को एक सीक्वेंस नंबर असाइन करते हैं। आईपी क्या पैकेट स्ट्रीम प्रोटोकॉल है, वहां पे एक पैकेट को सीक्वेंस नंबर असाइन करते हैं। सिर्फ इतनी बात याद रखो आप, ठीक है। अब एक बात बताओ, जब मैं कोई पैकेट भेजूंगा तो पैकेट के साथ हेडर भी भेजूंगा, भेजता हूं यार हेडर। अब हेडर में कितने सारे फील्ड हैं, source port, destination port, sequence number, acknowledgement, कितने सारे फील्ड। तो मैं अभी उसी फील्ड पे फोकस करता हूं जो फील्ड्स आपके लिए क्या है, जरूरी है इस समय। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, सीक्वेंस नंबर। अब एक बात बताओ, यहां पे सीक्वेंस नंबर मैं क्या लिखूं मैं, ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। सीक्वेंस नंबर में क्या लिखूं भाई, यहां से 100 बाइट भेज रहा हूं तो 100 बाइट के सीक्वेंस नंबर क्या है, 100, 101, 102, 10। तो क्या मैं ये लिख दूं सीक्वेंस नंबर में 100 dot comma 101 comma 102 103 dot dot 199? नहीं यार, सीक्वेंस नंबर में क्या लिखता हूं हमेशा, फर्स्ट बाइट का सीक्वेंस। भाई सीक्वेंस नंबर में क्या लिखूंगा, फर्स्ट बाइट का सीक्वेंस। क्या लिखा है यहां पे देख लो, it is a 32 bit field defines the sequence number of the first data byte. तो जब मैं कोई भी पैकेट हमेशा टीसीपी में सेंड करूंगा तो उसके सीक्वेंस नंबर फील्ड में क्या लिखूंगा, फर्स्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर लिखूंगा। Is it clear और not tell, is it clear और not tell me. First byte का सीक्वेंस नंबर लिखूंगा, यानी फर्स्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर कितना है, 100। मैंने ये भेज दिया 100। अब जैसे ही ये सेगमेंट मेरे पास रिसीव हो जाएगा, किसके पास, रिसीवर के पास। भाई टीसीपी क्या है हमारे पास, कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन है। यूडीपी क्या है, कनेक्शन लेस, टीसीपी क्या है, कनेक्शन ओरिएंटेड। यानी कनेक्शन ओरिएंटेड का मतलब यह है, आपने पैकेट सेंड किया तो रिसीवर आपको क्या भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट। रिसीवर क्या भेजेगा, एक्नॉलेजमेंट। यदि एक्नॉलेजमेंट नहीं आया तो टाइम आउट टाइमर के बाद सेंडर फिर से क्या कर देगा, उसको रिट्रांसमिट कर देगा। तो यार ये क्या करेगा, जब यदि सेगमेंट को रिसीव कर लेगा तो रिसीवर की रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, एक्नॉलेजमेंट भेजना। अब सवाल यहां से क्या आता है कि भाई एक्नॉलेजमेंट का नंबर क्या हो। One question from all of you, acknowledgement number बता सकते हो, एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या होगा? Acknowledgement number I want to ask from all of you, acknowledgement number.
101, very good. Acknowledgement number, acknowledgement number 101 नहीं होगा। एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या होता है? नेक्स्ट, यहां पे हमारे पास क्या होगा? Next expected byte number, next expected data byte number. भाई ये कहां तक रिसीव कर चुका है यार? इस यदि ये सेगमेंट रिसीव कर लिया तो इसका मतलब ये पूरा सेगमेंट रिसीव किया 100 से 199। ये कहां तक रिसीव कर चुका है? 100 से 199। तो अब ये किसकी डिमांड करेगा? 200 की। तो एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या लिखेंगे? 200। एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या लिखेंगे दोस्तों? 200, 200 यार। यहां पर देख लो क्या लिखा है। This is 32 bit field, 32 bit field defines the sequence number of the next expected byte, next expected byte, sequence number of next expected byte. 100 से 199 तक रिसीव कर चुका है तो क्या लिखेगा? अब किसका वेट कर रहा है वो? 200 का। ये यहां पे लिखा है, if receiver has successfully received byte number X, यदि रिसीवर ने सक्सेसफुली क्या रिसीव कर लिया? Byte number X from other party, from other party मतलब sender, it returns x plus one as the acknowledgement number. तो ये क्या वापस करेगा? X plus. If receiver has successfully receive byte number X, तो इसने यहां तक हमारे पास 199 तक क्या कर लिया था रिसीव, तो क्या भेजेगा ये? 200। बिल्कुल सही बात है सर। आओ मेरा सवाल आपसे ये है, सवाल आपसे ये है, इस रिसीवर को कैसे पता चलेगा? भाई मैंने सीक्वेंस नंबर पैकेट के साथ हेडर भेजा, हेडर में क्या लिखा है? सिर्फ पहली बाइट का सीक्वेंस नंबर 100। पैकेट के साथ जो डेटा गया है उसमें सिर्फ पहली बाइट का सीक्वेंस नंबर लिखा है 100। तो रिसीवर को यह कैसे पता चलेगा कि लास्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर 199 है? रिसीवर को यह कैसे पता चलेगा कि लास्ट बाइट का sequence number, because last byte का सीक्वेंस, कहीं लास्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर तो लिखा ही नहीं है मैंने, डेटा के साथ हेडर भेजा है और हेडर में किसका फील्ड है? सीक्वेंस नंबर का फील्ड है, और सीक्वेंस नंबर में क्या लिखा है? पहली बाइट का सीक्वेंस नंबर 100 है। तो रिसीवर को यह कैसे पता चलेगा कि लास्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर 199 है? जब रिसीवर को यह पता चलेगा तभी तो 200 भेजेगा ना। क्वेश्चन फ्रॉम यू, बताओ क्या होगा इसका आंसर? बताओ भाई इसका आंसर बता दो तो मान जाएं। ये बार बार यार ये कहां भाग जाता है। Size of packet, packet size क्या बोल रहे हो आप? पैकेट सर, पैकेट साइज यदि मेरे पास 100 बाइट का है ना तो पता चल जाएगा सर पहली बाइट का सीक्वेंस नंबर 100 है और डेटा के साइज कितना है? 100 बाइट का है, तो सर 100 प्लस 100 200 हो गया, माइनस वन, वन नाइनटी नाइन, यानी मैथमेटिक्स लगा के मैं क्या कर सकता हूं, लास्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर फाइंड कर सकता हूं। बिल्कुल सही बात है सर। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन आपसे ये है यार, एक बात बताओ छोटी सी मुझे, यही तो इंपॉर्टेंट कहानी है यार।
इस हेडर के अंदर, इस हेडर के अंदर कोई ऐसा फील्ड है कि जहां डेटा लेंथ हो? कोई ऐसा फील्ड है क्या डेटा लेंथ वाला? डेटा लेंथ कोई ऐसा फील्ड है क्या डेटा लेंथ? नहीं है। मैं कहीं किसी फील्ड में ये बता ही नहीं रहा हूं डेटा का साइज कितना है। यदि ऐसा कोई फील्ड होता कि डेटा लेंथ, कि डेटा इतने बाइट का है, तो रिसीवर डेफिनेटली लास्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर फाइंड कर सकता था। लेकिन हेडर में कोई भी फील्ड नहीं है। सीक्वेंस नंबर, रिजर्व, ये विंडो साइज है, ये विंडो साइज अलग बहानी है, डेटा साइज नहीं है। चेकसम, अर्जेंट पॉइंट कहीं नहीं है यार, कहीं नहीं है। ये बात समझने वाली है। टोटल लेंथ का यदि कोई फील्ड होता, इस हेडर के अंदर टोटल लेंथ का फील्ड होता ना, तो टोटल लेंथ में से क्या कर देता, हेडर माइनस कर देता, डेटा मिल जाता उसको। भाई यदि मान लो हेडर लेंथ फील्ड भी है, हेडर साइज यदि 20 बाइट का होता तो रिमेनिंग क्या बन जाता, डेटा बन जाता। यदि टोटल लेंथ का फील्ड भी होता इस टीसीपी हेडर में तो मैं टीसीपी डेटा निकाल लेता, और डेटा निकाल लेता तो रिसीवर को ये पता चल जाता कि लास्ट बाइट का सीक्वेंस। ना तो डेटा साइज का कोई फील्ड है हेडर के अंदर और ना ही टोटल लेंथ का फील्ड है। क्या करेंगे? टोटल लेंथ का कहीं फील्ड है क्या? नहीं है यार। Anyone can tell me the answer my dear friend? कोई भी एक कोई आंसर दे सकता है क्या? सर ये तो पेज फंस गया ना। <laughs> पेज तो फंसाया है ना जान पूछ के मैंने। <laughs> बताओ भाई, मेरा काम ही है फंसाना आपको। <laughs> तो सबसे पहले क्या करता हूं मैं, फंसाता हूं, फिर उसका सॉल्यूशन बनाता हूं, ठीक है। चलो दोस्तों, हम किसकी हेल्प लेंगे यहां पे, किसकी हेल्प लेंगे? यहां हम हेल्प लेंगे नेटवर्क लेयर। नेटवर्क लेयर पे टोटल लेंथ का फील्ड अवेलेबल होता है। सर मतलब, अब मतलब समझ लेते। एक बात बताओ छोटी सी, ये एप्लीकेशन लेयर पे हमारे पास किसी भी पैकेट का नाम क्या होता है? मैसेज। ये कोई एप्लीकेशन लेयर है, पैकेट का नाम क्या है? मैसेज। एप्लीकेशन लेयर किसको हमारे पास पैकेट फॉरवर्ड करती है? ट्रांसपोर्ट लेयर। ये सब बातें आपने पढ़ पढ़ चुके हो। ये किसको पैकेट फॉरवर्ड करती है? ट्रांसपोर्ट। और यहां पे हमारे पास ट्रांसपोर्ट लेयर क्या काम करती है भाई? एच वन हेडर अटैच करती है। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या काम करती है हमारे पास? एच वन हेडर अटैच करती है। और पैकेट का नाम ट्रांसपोर्ट लेयर पे क्या होता है? सेगमेंट, यदि हम टीसीपी यूज कर रहे हैं। ट्रांसपोर्ट लेयर हमारे पास क्या काम करती है? हमारे पास पैकेट किसको फॉरवर्ड करती है? नेटवर्क लेयर को। किसको फॉरवर्ड करती है? नेटवर्क लेयर को। नेटवर्क लेयर के लिए क्या है? डेटा है पूरा।
अब यहाँ से हमारे पास एक बात बताओ छोटी सी, नेटवर्क लेयर क्या काम करती है? एच टू हेडर अटैच करती है। और एच टू हेडर अटैच करने के बाद, यानी यहाँ पे पैकेट का नाम क्या है? डेटाग्राम है, ठीक है। तो टोटल लेंथ जो हमारे पास है, सपोज भाई टोटल लेंथ का फील्ड नेटवर्क लेयर पे अवेलेबल है, तो नेटवर्क लेयर की क्या लेंगे हम? हेल्प ले लेंगे यार नेटवर्क लेयर। तो यानी टोटल लेंथ फील्ड यदि अवेलेबल है हमारे पास, भाई फर्स्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ये समझ लेते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन भी आ चुका है। First byte sequence number, first byte sequence number already given है, इसका सॉल्यूशन मैं कैसे करूंगा? फर्स्ट बाइट सीक्वेंस नंबर कितना है मेरे पास? 100। Total length at network layer, suppose total length at network layer 140 है। मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए, रिलेट करने के लिए डेटा ले लिया है। टोटल लेंथ का जो फील्ड है नेटवर्क लेयर पर वो कितना 140 बाइट का है। <clears throat> टोटल लेंथ मतलब डेटा प्लस हेडर मिला के। यार ये बताओ, यदि ये 140 बाइट है तो हेडर नेटवर्क लेयर पे मिनिमम कितना होता है? 20 बाइट का। सपोज 20 बाइट का हेडर ले लिया मैंने, तो ये कितना हुआ मेरे पास? ये 120 हो गया। तो इसका साइज 120 बाइट का है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर पे सपोज हेडर मैंने 20 बाइट का ले लिया, तो ये कितना बचा? 100 बाइट। तो यानी यहां से हमारे पास नेटवर्क लेयर से मैं क्या कर सकता हूं? ट्रांसपोर्ट लेयर का डेटा का साइज निकाल सकता हूं। डेटा साइज कितना आ जाएगा हमारे पास ट्रांसपोर्ट लेयर पर? 100 बाइट। ये मैंने डमी डेटा लिया है 140 बाइट, ये एक डमी डेटा लिया है। तो लास्ट बाइट सीक्वेंस नंबर कैसे फाइंड करेंगे भाई? लास्ट बाइट सीक्वेंस नंबर हम कैसे फाइंड कर सकते हैं भाई? पहली बाइट का सीक्वेंस नंबर कितना था? 100, और डेटा कितना भेज रहा हूं मैं? 100 माइनस वन, तो कितना आ जाएगा? 191। तो एक्नॉलेजमेंट नंबर क्या होगा? 200। क्लियर है ये वाली बात? बताओ फटाफट बताओ भाई, यदि यहां से क्लियर है तो आगे बढ़ा जाएगा। चलो अब देखो करना क्या है, क्या हुआ भाई, करना क्या है यार, एक बात और छोटी सी बताओ, जो ट्रांसपोर्ट लेयर का पूरा सेगमेंट है ना, वो नेटवर्क लेयर के यहाँ पे फिट हो जाता है ना। ट्रांसपोर्ट लेयर का पूरा सेगमेंट नेटवर्क लेयर के जो डेटा है उसमें फिट हो जाता है। तो नेटवर्क लेयर पे यदि कंडीशन में देखूं, और शॉर्टकट बता देते हैं यार, और शॉर्टकट बता देते हैं। क्या शॉर्टकट बता देते हैं सर?
भाई नेटवर्क लेयर पर जो कंडीशन होगी मेरे पास वो ऐसी होगी। ये सपोज मेरे पास कोई नेटवर्क लेयर, ये नेटवर्क लेयर, नेटवर्क लेयर पे यहां से मेरे पास एक हेडर होगा, ठीक है, ये एच टू हेडर होता है। यार यहां पे जो मेरे पास ये जो है, जो डेटा और हेडर दोनों होते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर पे, जो सेगमेंट है वो पूरा डेटा हेडर मिला के दोनों किसके इक्वल होते हैं, नेटवर्क लेयर के डेटा के इक्वल। तो ये जो पूरा सेगमेंट है ये एनकैप्सुलेट हो जाएगा इसके डेटा के साइज में, नेटवर्क लेयर के डेटा के साइज में। तो ट्रांसपोर्ट लेयर पे जो सेगमेंट है वो किस में फिट हो जाएगा, इस स्पेस में फिट हो जाएगा, नेटवर्क लेयर के डेटा के स्पेस में फिट हो जाएगा। तो यानी मैं क्या कह सकता हूँ, ये हुआ, इसके अलावा हमारे पास जो ट्रांसपोर्ट लेयर का जो पूरा सेगमेंट था वो यहाँ पे फिट हो जाएगा, एच वन, इसको क्या ले लिया एच वन, कंसेप्ट समझते रहना एच वन, ठीक है। अब यार एक बात बताओ, ये जो यहां से यहां तक लेंथ है ना, नेटवर्क लेयर टोटल लेंथ, ये 140 है, 140 बाइट। तो यानी एच टू क्या है मेरे पास, नेटवर्क लेयर का हेडर 20 बाइट का, इसको भी क्या ले लिया 20 बाइट का, 20 20 40 माइनस करेंगे तो क्या आएगा 100 बाइट। तो यार शॉर्टकट फॉर्मूला बताओगे भाई, शॉर्टकट फॉर्मूला क्या बन जाएगा मेरे पास यहां से, डेटा साइज या डेटा लेंथ, ट्रांसपोर्ट लेयर क्या होगा, ये टोटल लेंथ ले लो, टोटल लेंथ जो भी है मेरे पास आईपी की, ये नेटवर्क लेयर की, माइनस ये हमारे पास TCP header minus IP header, TCP header minus IP header, ये क्या बना लो, ये जनरलाइज फार्मूला बना लो, या नेटवर्क लेयर की बात कर लो यहाँ पे। बताओ भाई ये जनरलाइज फार्मूला बना कि नहीं बना, डेटा का साइज निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते, बताओ फटाफट भाई। दो हेडर कैसे हैं एच वन एच टू, अरे यार यही बात तो बता रहे थे, दो हेडर कैसे हैं। एक बार बताओ, जो ऊपर वाला ये है ट्रांसपोर्ट लेयर का जो पार्ट, ये ट्रांसपोर्ट लेयर का जो है ये ये इसके अंदर फिट हो जाएगा ना यार। यार ये वाली बात यदि आपको एक बार बताओ छोटी सी, ये एप्लीकेशन लेयर है, पैकेट का नाम क्या है, मैसेज। मैं आपको क्या बताना चाह रहा था, एप्लीकेशन लेयर किसको भेजेगी, ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या काम करती है, इसमें एच वन हेडर अटैच करती है।
नेटवर्क लेयर, ये ट्रांसपोर्ट लेयर क्या काम करती है, ये पूरा, ये पूरा जो सेगमेंट है ना, ये नेटवर्क लेयर के लिए डेटा है। नेटवर्क लेयर क्या काम करती है, एच टू हेडर अटैच कर लेती है। तो ये बताओ ये वाला जो है ये पूरा यहाँ पे फिट हो जाएगा ना, इसका साइज, इसके डेटा का साइज और ये ट्रांसपोर्ट लेयर पे पूरे सेगमेंट का साइज बराबर है, तो ये इसके अंदर एनकैप्सुलेट हो गया, फिट हो गया। तो जब ये इसके अंदर फिट होगा तो नेटवर्क लेयर पे कंडीशन कैसी होगी यार, नेटवर्क लेयर पे ऐसी कंडीशन होगी ना, एक हेडर एच टू तो ऑलरेडी लगा हुआ है और इसको क्या कर लो, इस पैकेट को इसके अंदर एनकैप्सुलेट कर लो, तो ये एच वन। बात समझ में आ गई है? बताओ फटाफट भाई, क्लियर है? ऐसा निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? चलो अब देखो मैं एक सवाल दे देता हूं, जैसे मान लो एक सवाल आया था हमारे पास ऐसा कुछ कि यार हमारे पास जो हेडर लेंथ फील्ड है ना वो हमारे पास टेन है और मेरे पास टोटल लेंथ फील्ड है वो हमारे पास एक हज़ार है। ये हमारे पास आईपी पे इंफॉर्मेशन की बिना, आईपी हेडर की इंफॉर्मेशन की। और यहाँ पे हमारे पास हेडर लेंथ सपोज फाइव है और सीक्वेंस नंबर फील्ड में जो लिखा है मेरे पास वो वन हंड्रेड लिखा है और ये इंफॉर्मेशन टीसीपी हेडर में गिवन है। तो यहां से इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा था what is the data at transport layer, कि ट्रांसपोर्ट लेयर पे डेटा क्या होगा, बताओगे भाई? तो यार डेटा साइज एट ट्रांसपोर्ट लेयर तो मेरे पास शॉर्टकट है ना भाई, सिंपल सी बात है यार, ये मैंने आपको अभी बताया है भाई। नेटवर्क लेयर पे कंडीशन कैसी होती है, ये तो मेरे पास H one H two header हो गया और उसके अलावा क्या कंडीशन है बताओ फटाफट। ये मेरे पास एच वन हो गया, नाइन एटी फाइव नहीं यार <laughs> मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा भाई। <coughs> यार एक बात बताओ छोटी सी, हेडर लेंथ फील्ड टेन है, ये क्या आईपी हेडर है? तो एच एल यदि टेन है तो हेडर का साइज कितना होगा यार? हेडर साइज यहां पे कितना होगा मेरे पास, टेन इंटू फोर, फोर्टी बाइट होगा ना यार हेडर साइज। तो यानी ये मेरे पास यार, ये मेरे पास कितना है, फोर्टी बाइट हो गया। यहाँ पे हेड, हेडर लेंथ फील्ड में कितना लिखा है, फाइव, तो हेडर का साइज कितना होगा यहाँ पे?
फाइव इंटू फोर बीस बाइट का हो गया, ये बीस बाइट का है, और ये कितने का है, चालीस बाइट का है। तो बीस और चालीस साठ माइनस कर दो तो ये कितना बचेगा, नाइन सिक्सटी बचेगा ना यार। <laughs> या हमने सिंपल सी बात बात करी थी, data size at transport layer, क्या बताया था, टोटल लेंथ है टाइप नेटवर्क लेयर और IP minus IP header minus TCP header, ये बात की थी ना यार। <laughs> तो बताओ कितना आया भाई फटाफट। तो यहां से वही बात आ जाएगी ना, ये कितना था एक हज़ार, दोनों हेडर माइनस करने हैं सिर्फ, माइनस चालीस माइनस पी साठ, ओ सॉरी साठ हो गया, नौ सौ चालीस आएगा यार, साठ हो गया तो नौ सौ चालीस आएगा, नौ सौ चालीस, नाइन फोर्टी। अब एक बात बताओ, यदि ये नाइन फोर्टी आया है यहां से, तो मुझे छोटी सी बात बताओ यार, यहां पे लास्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर क्या होगा? लास्ट बाइट सीक्वेंस नंबर और acknowledgement number, I am interested in at all. Last byte sequence number, last byte sequence number कैसे निकालोगे भाई फटाफट बताओ। लास्ट बाइट सीक्वेंस नंबर, भाई लास्ट बाइट सीक्वेंस नंबर हम कैसे निकाल सकते हैं? फर्स्ट बाइट सीक्वेंस नंबर कितना है मेरे पास? फर्स्ट बाइट सीक्वेंस नंबर है मेरे पास कितना भाई? सीक्वेंस नंबर फील्ड में हंड्रेड लिखा है, तो सीक्वेंस नंबर फील्ड में जो हंड्रेड लिखा है ये किसका है? ये पहली बाइट का सीक्वेंस नंबर है यार, हंड्रेड। और कितना है डेटा साइज? नौ सौ चालीस माइनस वन कितना हो गया? एक हजार उनतालीस हो गया ना। क्लियर है वाली बात? तो एक्नॉलेजमेंट नंबर भी निकाल सकते हैं ना यार, एक्नॉलेजमेंट नंबर यहां से क्या होगा? एक हजार चालीस। बताओ भाई, यहां तक किसी को कोई दिक्कत परेशानी है क्या? यहां तक कोई दिक्कत परेशानी किसी को है क्या? तो आगे बढ़ जाते हैं, फटाफट एक बार कमेंट बॉक्स में बता दो आप सब लोग।
ऑल क्लियर, वेरी गुड, क्या बात है यार। अरे यार पहले डेटा स्ट्रक्चर पढ़ना है तुमको, <laughs> पहले कंप्यूटर नेटवर्क डेटा स्ट्रक्चर भी हो जाएगा यार प्रोग्रामिंग के बाद, चिंता काहे करते हो भाई। चलो अब देखो और आगे बढ़ते हैं। यार मुझे क्या करना है सर, ये तो हमें भी नहीं पता क्या करना है आपको, मुझे कुछ बड़ा करना है, यानी यहां से बड़ा करते हैं आप। सीक्वेंस नंबर कितने बिट का है? 32 बिट का है यार। सीक्वेंस नंबर 32 बिट का है, पहली बार समझ में आया, बिल्कुल वेरी गुड, क्या बात है। <laughs> टीसीपी यार एक्चुअली मैं आपको बताऊं, टीसीपी जो है ना, ट्रांसपोर्ट लेयर जो पूरा टीसीपी है वो मैं 30 घंटे पढ़ाता हूँ <laughs> लेकिन समय नहीं है बिकॉज वो 30 घंटे डिटेल में पढ़ाने वाला, चार घंटे में हम ख़त्म करेंगे, लेकिन फुल कोर्स में मतलब टीसीपी बहुत ज़्यादा हो जाता है बिकॉज इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट सारे क्या करेंगे, कवर करेंगे। तो सीक्वेंस नंबर कितने बिट का है? 32 बिट का है। तो ये एक बार बताओ छोटी सी, टोटल सीक्वेंस नंबर कितने होंगे भाई? टोटल सीक्वेंस नंबर होंगे two power thirty two. Two power thirty two को क्या लिख सकता हूं मैं? Two power two into two power thirty. Two power two मतलब फोर जी सीक्वेंस नंबर। यार फोर जी सीक्वेंस नंबर है, चार जी, और टीसीपी क्या है? बाइट स्ट्रीम प्रोटोकॉल है। हर एक बाइट को क्या करते हैं हम? एक सीक्वेंस नंबर असाइन करते हैं। तो यदि मेरे पास फोर जी सीक्वेंस नंबर हैं तो फोर जी सीक्वेंस नंबर कितनी बाइट को असाइन हो सकती हैं? फोर जी बाइट को। फोर जी सीक्वेंस नंबर से कितना डेटा भेज सकता हूं मैं? फोर जी बाइट, बिकॉज हर एक बाइट को सीक्वेंस नंबर असाइन होता है, तो डेटा साइज कितना? फोर जी। यदि डेटा साइज मेरे पास कितना है यहां से? फोर जी बाइट, तो यानी दोस्तों ये सीक्वेंस नंबर मेरे पास फोर जी तो क्या हो सकते हैं? Four G sequence number total मेरे पास अवेलेबल है, तो ये फोर जी बाइट को क्या हो जाएंगे असाइन, यानी मैक्सिमम फोर जीबी का डेटा मैं भेज सकता हूं एक साथ। कितने जीबी का? फोर जीबी का। अब समस्या क्या है? समस्या ये है दोस्तों, if data size greater than four G, यदि जो डेटा का साइज है आपका वो चार जीबी से ग्रेटर है तो क्या करेंगे? If you are downloading any movie and it is greater than four GB, games या कुछ भी ऐसा तो चार जीबी से ज़्यादा है, तो क्या चार जीबी से ज़्यादा की मूवी आप डाउनलोड नहीं कर सकते क्या?
गेट के क्वेश्चन भी करेंगे ना, लास्ट ईयर का क्वेश्चन भी करेंगे। सुनील पाटीदार लास्ट ईयर उसी पे फोकस कर रहे हैं अभी। तो यहाँ से कंसेप्ट बताया है ना, ये वाला कंसेप्ट, ये वाला कंसेप्ट यहाँ से एक सवाल पूछा गया गेट में, ऐसी इंफॉर्मेशन गिवन थी ये, और वो पूछा था डेटा साइज या ट्रांसपोर्ट लेयर। मैंने आपको होमवर्क के लिए भी दिया था ऐसा क्वेश्चन एक, तो इसलिए कंसेप्ट समझा है। यदि चार जीबी से ज्यादा का डेटा है तो क्या करेंगे हमारे पास, बताओ फटाफट। चार जीबी से ज्यादा का डेटा है तो क्या करेंगे भाई? एक बात बताओ छोटी सी मेरे पास यहाँ पे, चलो आगे बढ़ जाते हैं। सीक्वेंस नंबर की मैं बात करूं आपसे, सीक्वेंस नंबर मेरे पास कितने बिट का है? Two power thirty two sequence number, total sequence two power thirty two, यानी हमारे पास zero to two power thirty two minus one, ये पहला सीक्वेंस नंबर होगा, और सबसे लास्ट का सीक्वेंस नंबर क्या होगा, ये होगा। तो यार एक बात बताओ मेरे पास, यानी फर्स्ट सीक्वेंस नंबर मेरे पास जीरो है, तो लास्ट सीक्वेंस नंबर क्या होगा, टू पावर थर्टी टू माइनस। मैं मान लो जीरो से क्या करूंगा, स्टार्ट करूंगा, रीयूज करूंगा, बिल्कुल सेम बात, सही बात है यार। भाई यहां से हमारे पास मैंने स्टार्ट किया तो खत्म हो गए, खत्म होने के बाद फिर से मैं क्या करूंगा, फिर से वापस कहां आ जाऊंगा, जीरो पे, और फिर से जीरो से टू पावर थर्टी टू, फिर से जीरो से टू पावर थर्टी, रीयूज करता रहूंगा, रैप अराउंड। तो इसको क्या बोलते हैं, रैप अराउंड। अब यार एक एक सवाल मैं आपसे और पूछना चाहता हूं यहां से, ये सवाल तो रह गया बीच में यार। सवाल ये था भाई, जैसे कि मान लो मैंने यहां से एक डेटा भेजा था ना, ये इसका सीक्वेंस नंबर क्या लिया था, 100 लिया था। क्या लिया था, 100, जीरो नहीं लिया। भाई नॉर्मली हम कोई भी मान लो हम पैकेट भेज रहे हैं तो कहां से स्टार्ट करते हैं, जीरो से। नॉर्मली कहां से स्टार्ट करते हैं, जीरो से, जीरो से 99, लेकिन मैंने क्या लिया है, 100। तो मैंने यहां जीरो नहीं लिया है, इसका कोई रीजन है या कोई रीजन नहीं है? ये सवाल आपसे पूछना चाहता हूं। यदि मैंने यहां जीरो नहीं लिखा है, <laughs> जीरो से 99 नहीं लिया है, तो इसका कोई रीजन है या कोई रीजन नहीं? <clears throat> सवाल आपसे पूछना चाह रहा हूं, कोई रीजन है कि नहीं है? दोस्तों इसका रीजन है। टीसीपी हमेशा ये कहता है, मैं प्रूफ के प्रूफ साथ भी प्रूफ कर देता हूं, लेकिन उसकी जरूरत नहीं है यार प्रूफ की, कि जीरो, टीसीपी ये कहता है इनिशियल सीक्वेंस नंबर कभी भी जीरो से स्टार्ट मत करो। भाई हमारे पास कभी भी आप जीरो से इनिशिएट मत करो, एक रैंडम नंबर उठाओ। भाई हमारे पास कितने सीक्वेंस नंबर अवेलेबल है, जीरो से two power thirty two minus one. वो कह रहा है इतने सीक्वेंस नंबर अवेलेबल है, इनमें से हमारे पास रैंडमली कोई नंबर पिक कर लो, बट कभी भी ऑलवेज जीरो से स्टार्ट मत।
तो टीसीपी में हमारे पास TCP never start with sequence number zero always, zero से हमको स्टार्ट नहीं करना। क्यों नहीं करना उसका रीजन है, लेकिन गेट के लिए वो रिक्वायरमेंट नहीं है हमारे पास, कि गेट के लिए जरूरी नहीं है, ठीक है। मतलब गेट के लिए जरूरी नहीं है, मतलब अभी Crash Course के जरूरी नहीं है और गेट में भी नहीं पूछेगा। नॉलेज पर्पज से जरूरी होता है, लेकिन अभी नॉलेज की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो कभी फुल लेंथ कोर्स में मौका मिलेगा, जब फुल लेंथ कोर्स में तो आपको बताएंगे ये सब चीज़ें, लेकिन Crash Course के मतलब की बात नहीं है। तो उतना ही मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ हमेशा जरूरत है कि टीसीपी में कभी भी जीरो से स्टार्ट नहीं करूंगा। ये रेस्ट्रिक्शन है कि भाई आप जीरो से स्टार्ट मत करो, कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। क्या हो सकती है आ, कोई मतलब नहीं है अभी डिस्कस करने का, ठीक है, तो वो टाइम वेस्ट हो जाएगा काफ़ी, बिकॉज अभी हम मेन फोकस करने जा रहे हैं। तो यार एक बात बताओ, हम क्या करेंगे, रैंडम नंबर से सेलेक्ट करते हैं। कहाँ से करते हैं, रैंडम नंबर से। तो यार रैंडम नंबर से यदि हम सेलेक्ट करेंगे तो यानी मेरे कहने का मतलब क्या है, देखो डेटा साइज, एक छोटी सी बात ये समझ लो कि डेटा साइज मेरे पास यदि ये फोर जी बी है और प्लस यहां से दस बाइट और एक्स्ट्रा है टेन बाइट, तो जो फोर जी बी है मेरे पास वो जीरो से two power thirty two sequence number खत्म हो गए, zero to two power thirty two minus one यहां तक मेरे पास। इसके आगे की जो बाइट है फिर से सीक्वेंस नंबर क्या हो जाएंगे, रिपीट होना स्टार्ट हो जाएंगे जीरो टू नाइन। तो टीसीपी क्या कहता है, रैंडम स्टार्ट करो कहीं से भी। अब जैसे कि मान लो हमारे पास ये है भाई, ये मेरे पास जीरो है और ये मेरे पास two power thirty two minus one. कह रहा है जीरो से हमेशा स्टार्ट मत करो, किसी भी रैंडम नंबर से स्टार्ट कर दो। मान लो यहाँ से कोई रैंडम नंबर मैंने ले लिया, रैंडम नंबर, और रैंडम नंबर क्या लिया मैंने, सपोज वन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री ले लिया। तो यदि मैं यहां से स्टार्ट करता हूं, हाँ ये एक से स्टार्ट कर सकते हैं, जीरो से नहीं करना। यदि मैं मान लो रैंडम नंबर मैंने वन थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट किया, तो मैं क्या करूंगा, पहले यहां तक जाऊंगा, पूरा आगे बढ़ूंगा, एक हज़ार तेईस से two power thirty two minus one हो जाएगा जब, यहां फिर वापस जीरो पे आऊंगा और फिर यहां से यहां, यहां पे एक साइकिल क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी फिर से। तो इसको हम क्या बोलते हैं, रैप अराउंड। अब एक छोटी सी बात बताओ, कितने, मान लो मैंने यहां से स्टार्ट किया है, कितने टाइम में मैं वापस यहीं आ जाऊंगा, उसको क्या बोलेंगे, रैप अराउंड टाइम। क्या बोलेंगे, रैप अराउंड टाइम। अब ये बताओ मुझे रैप अराउंड टाइम यानी कितने, मान लो मैंने जीरो से स्टार्ट किया, कितनी देर बाद मैं वापस जीरो पे आ जाऊंगा, यानी कितनी देर में सारे सीक्वेंस नंबर टू पावर थर्टी टू खत्म हो जाएंगे, वो किस पर डिपेंड करेगा। तो रैप अराउंड टाइम के बारे में पहले लिख लेते हैं। Wrap around time W A T, time taken to wrap around.
डब्ल्यू टी क्या है हमारे पास? रैप अराउंड टाइम। तो कोई स्टूडेंट बताएगा भाई कितनी देर में हम वापस आ जाएंगे? ये डिपेंड करेगा दोस्तों किस स्पीड से डेटा को क्या कर रहे हैं, सेंड कर रहे हैं। तो यानी यहां से यदि रैप अराउंड टाइम की बात की जाए दोस्तों, W A T wrap around time depends on depends on bandwidth. ये किस पे डिपेंड करेगा? ये बैंडविड्थ पे डिपेंड करेगा, डिपेंड्स ऑन बैंडविड्थ। सर मतलब मतलब क्या है, एक एग्जांपल लेते हैं और समझते हैं इसकी कहानी, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। यहीं से एक क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर में, <laughs> पीवाईक्यू क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है <laughs> आपकी कृपा से। अरे मेरी कृपा नहीं है, बस आपकी मेहनत है, मैं तो बस अच्छे से आपको पढ़ा रहा हूं। चलो यार एक बात बताओ, बैंडविड्थ मेरे पास यदि यहां से वन एमबीपीएस है, M B P S, M byte per second, capital B लिया है, तो यानी हमारे पास ये क्या है, ten power six byte per second. तो यार एक बात बताओ छोटी सी, एक सेकंड में मैं कितनी बाइट भेज रहा हूं? टेन पावर सिक्स बाइट भेज रहे हो सर। तो यानी टेन पावर सिक्स बाइट जो है वो मैं एक सेकंड में क्या कर रहा हूं, सेंड कर रहा हूं। यार एक बात बताओ छोटी सी, यदि टेन पावर सिक्स बाइट आप एक सेकंड में सेंड कर रहे हो तो टेन पावर सिक्स सीक्वेंस नंबर एक सेकंड में खत्म हो जाएंगे ना। भाई हर बाइट पे क्या कर रहे हो आप, सीक्वेंस नंबर असाइन कर रहे हो। हर बाइट पे हम क्या कर रहे हैं, सीक्वेंस नंबर असाइन कर रहे हैं। तो ten power six sequence number हमारे पास एक सेकंड में क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, एक सेकंड में यूज हो जाएंगे। तो यानी हमारे पास ten power six sequence number एक सेकंड में क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, यूज हो जाएंगे एक सेकंड में। तो एक सीक्वेंस नंबर को की बात करें हमारे पास तो क्या होगा यहां पे, one by ten power six second. कितने सीक्वेंस नंबर हमारे पास है बताओ भी फटाफट, कितने सीक्वेंस नंबर हमारे पास है? Two power thirty two sequence number हमारे पास है।
तो यार two power thirty two sequence number कितने टाइम के बाद खत्म हो जाएंगे? Two power thirty two sequence, ये क्या है? सिंपल मैथमेटिक्स है। Two power thirty two divide by ten power six second, इसको आप डिवाइड करोगे भाई चार हजार दो सौ चौरानवे पॉइंट नाइन सिक्स, ये क्या होगा? रैप अराउंड टाइम। तो यानी हमारे पास इतने टाइम में सारे सीक्वेंस नंबर क्या हो जाएंगे? खत्म हो जाएंगे। ये बात क्लियर है कि नहीं बताओ फटाफट भाई, ये क्लियर है क्या? और ये कैलकुलेशन एक बार चेक कर लो, चार हजार दो सौ चौरानवे पॉइंट नाइन सिक्स के कैलकुलेशन एग्जैक्ट है कि नहीं है। वैसे तो भरोसा है मुझे, बट फिर भी एक बार चेक कर लो क्या यही वैल्यू है। तो यानी हमारे पास जो सारे, यदि मैं इस स्पीड से वन एम बाइट पर सेकंड भेजूंगा तो ये two power thirty two sequence number कितनी देर बाद खत्म हो जाएंगे? चार हजार दो, दो, चार हजार दो सौ चौरानवे पॉइंट नाइन सिक्स सेकंड के बाद ये खत्म हो जाएंगे। तो उसके बाद फिर से सीक्वेंस नंबर रिपीट होना क्या हो जाएंगे? स्टार्ट हो जाएंगे। फिर से क्या हो जाएंगे? रिपीट होना स्टार्ट हो जाएंगे। मतलब क्या है? मतलब ये है यार कि या एक छोटी सी बात मानो, मान लो आपने कोई पैकेट भेजा, उस पैकेट का सीक्वेंस नंबर आपने कोई रैंडमली ले लिया, मान लो सीक्वेंस नंबर आपने लिख लिया 100, सीक्वेंस नंबर में क्या जाता है? फर्स्ट बाइट का सीक्वेंस नंबर। अब हमारे पास ये सीक्वेंस नंबर सेम, भाई रैंडम से कहीं आप रैंडम से स्टार्ट करो, कहीं से भी स्टार्ट करो, टोटल सीक्वेंस नंबर तो टू पावर थर्टी टू ही होंगे ना यार। तो two power thirty two sequence number इतने सेकंड में क्या हो गए? खत्म हो गए। तो फिर से इतने सेकंड के बाद फिर से क्या करने पड़ेंगे? रीयूज करने पड़ेंगे। यदि आपने हंड्रेड से स्टार्ट किया था तो कितनी देर बाद वापस उस वन हंड्रेड पे आ जाएंगे हम? सवाल ये है, ये आएंगे चार हजार दो सौ चौरानवे, मान लो यहां मैं पूरा एग्जैक्ट नंबर लिख रहा हूं, चार हजार दो सौ चौरानवे सेकंड। इतने सेकंड के बाद ये सेम सीक्वेंस नंबर क्या हो जाएगा? रिपीट हो जाएगा। क्या होगा हमारे पास सीक्वेंस नंबर वन। अब मेरा सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है, क्या ऐसा हो सकता है भाई कोई पैकेट आपने भेजा सेगमेंट, यहां सीक्वेंस नंबर हंड्रेड था, चार हजार दो, चार हजार दो सौ चौरानवे सेकंड के बाद फिर से हमारे पास यही सीक्वेंस नंबर आएगा। क्या ऐसा हो सकता है कि ऊपर वाला पैकेट डिले हो जाए, ये डिले हो जाए, और डिले होने के बाद ये ऊपर वाला पैकेट और ये पैकेट दोनों एक ही टाइम पे रिसीवर के पास पहुंच जाए? क्या ऐसा हो सकता है?
यदि ऐसा नहीं हो सकता, सर क्यों नहीं हो सकता? हो सकता है भाई, हमारे पास प्रेजेंट टाइम में हमारे पास जो लाइफ टाइम है किसी भी पैकेट की, ठीक है, कितने टाइम तक वो जिंदा रह सकता है, लाइफ टाइम वो कितनी है? 180 सेकेंड है ना, 180 सेकेंड यानी 3 मिनट। यदि आपने कोई पैकेट सेंड किया तो नेटवर्क पे मैक्सिमम कितने देर रह सकता है वो? 3 मिनट। उससे ज्यादा यदि उसको समय लगेगा तो पैकेट वहीं ही लिंक पे क्या कर दिया जाएगा? डिस्कार्ड कर दिया जाएगा। 3 मिनट, ऐसा नहीं हो सकता कि आपने आज मेल किया है और कल किसी के पास रिसीव हो, <laughs> या तो 3 मिनट के अंदर रिसीव हो जाएगा, नहीं तो वो मेल क्या हो जाएगा? फेल्ड हो जाएगा, डिस्कार्ड कर दिया जाएगा लिंक पे ही। 3 मिनट से ज्यादा का समय नहीं लगेगा। लाइफ टाइम कितनी है? 3 मिनट। आपने पैकेट सेंड किया, कोई भी काम किया तो वो 3 मिनट से ज्यादा का समय नहीं लेगा, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता यार, 3 मिनट का मतलब 180 सेकंड आपने यहां पे भेजा तो ये मैक्सिमम कितना डिले हो सकता है? भाई मैक्सिमम कितना डिले हो सकता है? 180 सेकंड। और ये रिपीट कब होगा? चार हजार दो सौ चौरानवे सेकंड के साथ। तो ऐसा हो ही नहीं सकता, तो कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं, कोई प्रॉब्लम ऐसा नहीं हो, ऐसा नहीं हो सकता कि रिसीवर के पास ये दोनों पैकेट एक साथ आ जाएं और रिसीवर कंफ्यूज हो जाए कि यार इस पैकेट का भी सीक्वेंस नंबर 100 है, इस पैकेट का भी सीक्वेंस नंबर, कि दो पैकेट आए उन पे एक ही नंबर है, कंफ्यूज हो जाए। तो यानी यहां पे हमारे पास रैप अराउंड टाइम जो है ये वो क्या है? ग्रेटर देन है, किससे? लाइफ टाइम से। जब भी रैप अराउंड टाइम मेरे पास लाइफ टाइम से ग्रेटर देन होगा तो कोई समस्या नहीं होगी, नो प्रॉब्लम एट ऑल। अब एक computer networks का मतलब ही क्या है? 2024 का कोर्स वही करना है, हेल्प क्या हेल्प करें अनबॉक्सिंग गुरु? <laughs> भाई आप जाओ ऐप पे और वहां आपको कोर्स मिले, अभी शायद डिस्काउंट भी चल रहा है, ठीक है, तो डिस्काउंट अभी चल ही रहा है वन थाउजेंड रुपीज़ का, तो बहुत सस्ते में आपको कोर्स मिल रहा है अफोर्डेबल प्राइस में, तो वहां पे जाके खरीद लो, ठीक है। If you are comfortable in Hindi तो इंग्लिश वाला बैच लो, if you are comfortable in English, English वाला बैच ले लो। वीकेंड वीकडेज सब अवेलेबल है यार आपके पास। चलो अब computer networks का मतलब क्या है? computer networks, यहां पे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई ना, बट मुझे तो प्रॉब्लम क्या करनी है, क्रिएट करनी है ना यार, मैं तो यही करता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तो फिर उसको क्रिएट करते हैं और फिर उसको सॉल्व करते हैं। इसी का नाम क्या है? यहां पे ये ऐसा नहीं हो सकता कि दोनों एक साथ आ जाएं। अब मेरा काम क्या है अगले एग्जाम्पल में ऐसा कराना कि ऊपर वाला डिले हो गए, इसके टाइम से जब ये पहुंचे तभी ऊपर वाला पहुंच जाए, ये मेरा काम है। तो इस काम को क्या करते हैं, करते हैं यार।
चलो अब यहाँ से हमारे पास बैंडविड्थ सपोज मेरे पास टेन पावर नाइन, यानी बैंडविड्थ मेरे पास वन जी बी पी एस की है, जी बी पी। ये बहुत इंटरेस्टिंग कहानी, लास्ट ईयर यहीं से क्वेश्चन आया था, दो मार्क्स का था, नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट गलत करके आए थे, नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट जिन्होंने मुझसे नहीं पढ़ा था। <laughs> कि मैं चिल्ला चिल्ला के बताता हूँ गलती कहाँ करते हैं स्टूडेंट। वन जी बी पी एस यानी ten power nine byte per second. चलो अब यार यहां से हमारे पास क्या है, ten power nine byte per second, यानी मेरे कहने का मतलब क्या है, टेन पावर नाइन बाइट जो है आप एक सेकंड में क्या कर रहे हो, सेंड कर रहे हो। तो यानी मेरे कहने का मतलब यहां पे क्या है, टेन पावर नाइन जो सीक्वेंस नंबर हैं वो क्या हो जाएंगे, एक सेकंड में खत्म हो जाएंगे। तो एक सीक्वेंस नंबर मेरे पास कितने सेकंड में खत्म होगा, एक sequence number one by ten power nine. Total sequence number है कितने मेरे पास, टू पावर थर्टी टू। तो क्या होगा, two power thirty two divide by ten power nine second. इसकी वैल्यू आप फाइंड करोगे फोर पॉइंट टू नाइन फोर आएगी। अब ये मत पूछना सर आप कैलकुलेशन इतनी फास्ट कैसे करते हो, अरे भाई यार। तो यानी यहां से मेरे पास क्या हो, क्या हो गया भाई, ये रैप अराउंड टाइम कितना गया, फोर पॉइंट टू नाइन फोर, चार सेकंड में सीक्वेंस नंबर क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे यार। अब यार चार सेकंड में सीक्वेंस नंबर क्या हो जाएंगे, खत्म। मतलब ये है कि आपने यहां से कोई पैकेट भेजा, सपोज मैंने कोई पैकेट भेजा जिसका सीक्वेंस नंबर मेरे पास क्या है, वन हंड्रेड है। हर चार सेकंड के बाद, हर चार सेकंड के बाद, ये मैं एग्जैक्ट नंबर लेता हूं, हर फोर सेकंड, हर चार सेकंड के बाद यही सेम सीक्वेंस नंबर क्या होगा, रिपीट होगा, सीक्वेंस नंबर वन हंड्रेड। हर चार सेकंड के बाद यही सेम सीक्वेंस नंबर क्या होगा, रिपीट होगा, वन हंड्रेड। हर चार सेकंड के बाद सेम सीक्वेंस नंबर क्या होगा, रिपीट होगा, वन।
तो यार एक बार बताओ छोटी सी, भाई यदि ऊपर वाला कोई भी पैकेट हमारे पास चार सेकंड डिले हो गया, यदि मान लो ये जो पैकेट है ये चार सेकंड डिले हो गया, डिले कितना हुआ? चार सेकंड, तो रिसीवर के पास क्या होगा? एक ही टाइम पे दोनों पैकेट, दो पैकेट रिसीव होंगे, पहले वाले पैकेट का भी सीक्वेंस नंबर 100 और दूसरे वाले पैकेट का भी सीक्वेंस नंबर 100। तो रिसीवर क्या समझेगा? रिसीवर रिसीवर क्या समझेगा? सबसे पहले ये ip address चेक करेगा कि सोर्स आईपी किससे आए हैं, तो दोनों एक ही एक ही कंप्यूटर से आए हैं। उसके बाद पोर्ट नंबर भी चेक कर सकता है क्या एक ही प्रोसेस के हैं, एक ही प्रोसेस के हैं, एक ही कंप्यूटर से आए हैं, एक ही प्रोसेस से आए हैं और सेम सीक्वेंस नंबर है। तो सेम सीक्वेंस नंबर का मतलब ये क्या समझेगा कि सेम पैकेट है ये। तो रिसीवर क्या दिमाग सोचेगा कि यार ये हमारे पास ऐसा हो गया है, ये इसने सेम सीक्वेंस नंबर के दो पैकेट भेज दिए एक ही बंदे ने, तो ऐसा करता हूं एक को रिसीव कर लेता हूं और एक को डिस्कार्ड कर लेता हूं। अब इसने यदि अपना दिमाग लगाया कि दोनों का नंबर एक ही है और एक ही सोर्स, एक ही कंप्यूटर से आए हैं और एक ही प्रोसेस से आए हैं, तो इसका मतलब क्या करता हूं, एक को डिस्कार्ड कर देता हूं, एक को रिसीव कर लेता हूं। जबकि दोस्तों इसके लिए तो दोनों पैकेट जरूरी है ना। ये नंबर सेम है लेकिन इसके अंदर डेटा क्या है, अलग है। सीक्वेंस नंबर रिपीट हो गया चार सेकंड के बाद। कैसे रिपीट हो गया? बिकॉज सीक्वेंस नंबर खत्म हो गए। डेटा इस स्पीड से ट्रांसफर हो रहा है हमारे पास वन जीबीपीएस की स्पीड से कि चार सेकंड में ही सीक्वेंस नंबर क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं। तो क्या हो गई, प्रॉब्लम क्रिएट हो गई ना। तो यानी यहां से प्रॉब्लम क्रिएट क्यों हुई? यदि रैप अराउंड टाइम मेरे पास क्या है, less than the life time. कभी भी हमेशा यह ध्यान रखना, यदि ये ऐसा होगा तो क्या होगी, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। बताओ प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे भाई? <coughs> कोई स्टूडेंट बताएगा प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे? कोई भी स्टूडेंट बताओ भाई, आइडिया बताओ फटाफट, फटाफट बताओ आइडिया बताओ भाई कैसे सॉल्व करेंगे। कोई दिमाग में किसी का आइडिया है क्या? बैंडविड्थ की स्पीड। सर यहां पे हम जब क्या कर रहे थे सर, जब यहां पे हमारे पास देखो एक ये एग्जांपल लिया था हमने, एक ये एग्जांपल लिया है सर, जब स्पीड हमारे पास वन एमबीपीएस की थी ना तो सब कुछ ठीक था यार।
जब बैंडविड्थ आपने यहां से वन जीबीपीएस के लिए तो दिक्कत हो गई। तो सर एक काम करो, बैंडविड्थ को क्या करो, एमबीपीएस ही रहने दो, जीबीपीएस मत करो। कुछ स्टूडेंट ये सॉल्यूशन बताते हैं, जैसा आप भी बता रहे हो, रिड्यूस बैंडविड्थ। अरे भाई यार, स्पीड आप क्या रिड्यूस करना चाहते हो? <laughs> क्या चाहते हो आपके वाईफाई की स्पीड कम हो या ज्यादा हो? स्पीड तो हम क्या है, स्पीड तो मैक्सिमम चाहते हैं ना यार। <laughs> तो स्पीड को रिड्यूस करना is not a solution, speed को रिड्यूस करना is not a solution. Speed तो हम चाहते हैं जितनी ज्यादा से ज्यादा उतना फायदा है यार, है कि नहीं यार? पता है क्या, मैं प्रॉब्लम को देखो, एक चीज बताओ छोटी सी, कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे ना, ये आइडिया ले लेते हैं यार। देखो कैसे दिमाग लगाते हैं यार। एक बात बताओ, <clears throat> आपने यहां पे हमारे पास कोई पैकेट भेजा जिसका सीक्वेंस नंबर कितना है, जिसका सीक्वेंस नंबर है मेरे पास 100। ये कितना डिले हो सकता है? 180 सेकंड। ये मैक्सिमम डिले, ये जो है हमारे पास कोई पैकेट, ये मैक्सिमम डिले कितना हो सकता है? 180 सेकंड। तो यानी हमारे पास यहां तक, इस टाइम तक कोई भी सेम सीक्वेंस नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए। भाई मैं क्या चाहता हूं, भाई किसी पैकेट का लाइफ टाइम कितना है? तीन मिनट है, 180 सेकंड। तो 180 सेकंड तक कोई दूसरा सीक्वेंस नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए यार। इसके बाद यदि कोई सीक्वेंस नंबर रिपीट, सपोज यहां पे हमारे पास सेम सीक्वेंस नंबर रिपीट हो जाए तो क्या कोई प्रॉब्लम होगी? बताओ फटाफट। भाई यदि यहां पे हमारे पास रिपीट हुआ, यहां पे सीक्वेंस नंबर आया सेम सीक्वेंस नंबर 100, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, बिकॉज ऊपर वाला कितना डिले हो सकता है 180, और इसके बाद रिपीट हुआ है, कोई दिक्कत ही नहीं। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो यानी मेरे कहने का मतलब क्या है कि दोस्तों यदि 180 सेकंड तक सीक्वेंस नंबर रिपीट नहीं होना, जो भी पैकेट की लाइफ टाइम है उस लाइफ टाइम के अंदर सेम सीक्वेंस नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए। उसके बाद रिपीट हो जाए तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके बाद रिपीट हो जाए तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता ना यार, उसके बाद कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मेरा सॉल्यूशन क्या है कि विद इन ए लाइफ टाइम, जो पैकेट की लाइफ टाइम है, जितना वो मैक्सिमम डिले हो सकता है उस तक कोई सीक्वेंस नंबर रिपीट ना हो, उसके बाद सीक्वेंस नंबर रिपीट हो तो कोई दिक्कत नहीं।
कोई दिक्कत नहीं। तो यानी इसका सॉल्यूशन कैसे होगा? यदि आप ये चाहते हो कि 180 सेकंड यानी जो लाइफ टाइम है उसमें कोई सीक्वेंस नंबर रिपीट ना हो, उसके बाद सीक्वेंस नंबर रिपीट हो जाए, तो आपको ज्यादा सीक्वेंस नंबर की जरूरत पड़ेगी। भाई यदि आपके पास two power thirty two sequence number है तो वो तो चार सेकंड में क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। और आप चाहते हो कि कितने सेकंड तक खत्म ना हो, एटलीस्ट 180 सेकंड तक, तो आपको सीक्वेंस नंबर किसकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी, ज्यादा सीक्वेंस नंबर की रिक्वायरमेंट। तो मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहता हूं, पता है कब कब सॉल्व करना चाहता हूं? जब बैंडविड्थ को मैं कोई बैंडविड्थ से मैं कोई कंप्रोमाइज नहीं कर रहा हूं। बैंडविड्थ मेरे पास वन जीबीपीएस ही है, जीबीपीएस यानी ten power nine byte per second ही है, और लाइफ टाइम भी मेरे पास कितनी है, 180 सेकेंड, ठीक है। तो एक सेकंड में मेरे पास कितनी बाइट हम सेंड कर रहे हैं, टेन पावर नाइन बाइट। तो एक सेकंड में कितने सीक्वेंस नंबर खर्च हो रहे हैं दोस्तों, ten power nine sequence number. और मैं क्या चाहता हूं कि 180 सेकंड तक सीक्वेंस नंबर रिपीट ना हो, तो मेरे पास टोटल सीक्वेंस नंबर कितने होने चाहिए कि 180 सेकंड तक सीक्वेंस नंबर रिपीट नहीं करने, तो 180 सेकंड तक यदि मैं सीक्वेंस नंबर रिपीट नहीं करना चाहता तो क्या होगा, 180 इंटू टेन पावर नाइन सीक्वेंस, इतने सीक्वेंस नंबर की क्या होगी, जरूरत होगी। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो यानी मेरे कहने का मतलब क्या है, यहां से minimum sequence number required to avoid wrap around within the lifetime, within the lifetime वो कितना है, 180 इंटू टेन पावर नाइन। तो यार इसके लिए जनरलाइज फॉर्मूला भी तो बन सकता है ना यार। जनरलाइज फॉर्मूला क्या होगा, ये 180 क्या है, लाइफ टाइम, टेन पावर नाइन क्या है? Bandwidth. Minimum sequence number required to avoid wrap around time within the lifetime, wrap around within the lifetime, this is lifetime into bandwidth. <coughs> यदि यहां से ये पूछा जाए मिनिमम सीक्वेंस नंबर रिक्वायर्ड या minimum number of bits required, minimum, यहां से ही क्वेश्चन आया था दोस्तों टू मार्क्स का, minimum number of bits required last year required in the sequence number field to avoid wrap around within the lifetime, तो कितना होगा भाई हमारे पास? Log base 2 180 into 10 power 9, और इसका क्या लेंगे? अपर बाउंड्री। तो दोस्तों जो इसकी आंसर आएगा ना वो आएगा 38 बिट, लेकिन यहां से हमारे पास जनरलाइज फार्मूला क्या बनेगा? 180 क्या है? लाइफ टाइम। क्लियर है बात भाई? फटाफट बताओ, फटाफट बता दो एक बात, ये बात क्लियर है क्या? कितने सीक्वेंस नंबर की रिक्वायरमेंट होगी भाई? देखो एक छोटी सी बात, यहां कंफ्यूज मत होना यार, ये 38 बिट कहां से आया है? <laughs> एक बात बताओ यार, ये वन टेन पावर नाइन है, टेन पावर थ्री को मैं टू पावर टेन के नियर बाई लिख सकता हूं ना भाई। मेरे पास ये देखो, यहां मैं छोटा सा कैलकुलेशन ले रहा हूं, ये one eighty into ten power nine है, तो यानी टेन पावर नाइन, टेन पावर थ्री क्या होता है? टू पावर टेन नियर बाई, तो इसको मैं टू पावर थर्टी लिख सकता हूँ। यस सर, ये वन एट्टी है, वन एट्टी को टू पावर सेवन तो लिख नहीं सकता, टू पावर सेवन कितना होता है? वन ट्वेंटी एट, टू पावर एट लिखना पड़ेगा, तो ये नियर बाई टू पावर एट होगा। हाँ, तो two power eight into two power thirty, two power thirty eight, तो ऑलमोस्ट कितने सीक्वेंस नंबर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी? Two power thirty eight sequence number की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। कितने सीक्वेंस नंबर? टू पावर थर्टी एट, तो सीक्वेंस नंबर कितने बिट का होगा? थर्टी एट बिट का होगा। ये बात क्लियर है? आगे बढ़ जाए। तो यहां से कंफ्यूज होने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी बताओ भाई फटाफट बता दो एक बार, तो आगे बढ़ जाएंगे।
चलें, चलो अब देखो, देखो यहां पे पॉइंट भी लिख लो यार, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Minimum point number one, sequence number required, required to avoid wrap around within the lifetime equal to lifetime into bandwidth. यही था फॉर्मूला भाई। Second point, minimum number of bits required, यदि कभी ये पूछता है minimum number of bits required in the sequence number field to avoid wrap around within the lifetime equal to क्या होगा, log base 2 lifetime into bandwidth। और इसकी भी क्या है ये अपर बाउंड। और इनको क्या कर लेते हैं, बक्से में बंद कर देते हैं। और एक पॉइंट यहां से समझने वाली है कि भाई जो बैंडविड्थ होनी चाहिए वो किसमें होनी चाहिए, byte per second. Bandwidth must be in byte per second, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, must be in byte per second. Sir मतलब बिकॉज ये क्या है, बाइट स्ट्रीम प्रोटोकॉल है। देखो यहां से मैंने ये दो एग्जांपल क्या समझाए हैं, bandwidth equal to one GBPS ten power nine byte per second, because her byte को सीक्वेंस नंबर दे रहे हैं ना, तो बैंडविड्थ यदि किसी क्वेश्चन में बिट पर सेकंड में है, हम हर बिट को सीक्वेंस नंबर असाइन नहीं करते। मैंने दोनों क्वेश्चन जो एक्सप्लेन किए हैं ये कब किए हैं, जब बैंडविड्थ बाइट पर सेकंड में है। तो बैंडविड्थ यदि बिट पर सेकंड में गिवन है तो उसको बाइट पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा, तभी क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? चलो भाई एक बार बताओ फटाफट, ये क्वेश्चन सॉल्व दे देखो भाई, क्वेश्चन क्या है, क्या गिवन है मेरे पास? Consider 200 Mbps network with a sequence number. 200 Mbps network means bandwidth given है कितनी, 200 Mbps into 10 power 6 bits per second. हमेशा यह ध्यान रखना कि जब भी बैंडविड्थ बिट्स पर सेकंड में, गेट वाले ऐसे तो घुमाते हैं, बैंडविड्थ बिट पर सेकंड में देते हैं, और यहाँ क्या है, हमने कैलकुलेशन किसके हिसाब से कर रखी है, पहले बाइट पर सेकंड के, बिकॉज हर बाइट को क्या होता है, सीक्वेंस नंबर असाइन होता है। तो इसको बाइट पर सेकंड में कन्वर्ट करोगे तो क्या करोगे, 10 power 6 divide by 8 byte per second. यानी क्या कह सकता हूं मैं, 25 into 10 power 6 byte per second. तो यार ये समझ लो हमारे पास कितनी बाइट में सेंड कर रहा हूं, 25 into 10 power 6 बाइट जो हैं वो कितने टाइम में सेंड कर रहा हूं मैं, एक सेकंड में। तो यार 25 into 10 power 6 sequence number मेरे पास एक ही सेकंड में क्या हो गए, खत्म हो गए। तो एक सीक्वेंस नंबर, क्वेश्चन पढ़ो भाई, कितने टाइम में खत्म होगा, one by one by twenty five into ten power six second. और कितने सीक्वेंस नंबर है मेरे पास, two power thirty two sequence number. तो two power thirty two divide by twenty five into ten power six second. तो क्या आएगी वैल्यू, वैल्यू बताना भाई 10.73, चेक करके बताना कैलकुलेशन ठीक है कि नहीं। और ये क्या है, रैप अराउंड टाइम। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा था, ओ सॉरी, सीक्वेंस नंबर मेरे पास टू पावर ट्वेंटी एट गिवन है भाई, हमने तो बाय डिफॉल्ट सॉल्व कर दिया भाई। यहां से हमारे पास सीक्वेंस नंबर इसमें गिवन है खुद, सीक्वेंस नंबर कितने बिट का गिवन है, 28 बिट का। तो यदि सीक्वेंस नंबर क्वेश्चन में खुद गिवन है <clears throat> हम्म ठीक है, two power third two power twenty eight sequence number है, खुद क्वेश्चन में गिवन, बाय डिफॉल्ट यदि गिवन नहीं होता कितना लेते, टू पावर थर्टी टू। तो टू पावर ट्वेंटी एट जो सीक्वेंस नंबर होंगे वो क्या होगा, two power twenty eight divide by twenty five into ten power six second. But answer उतना ही आ रहा होगा। सर कैसा कैसे यार, आंसर ही तो मुझे इसका रट गया है ना, ये क्वेश्चन बहुत दिन से करा रहा हूँ ना। बताओ भाई। <coughs> अब यार ये भूल जाओ, देखो टू मार्क्स लाने हैं ना आपको, टू मार्क्स आपको लाने हैं यहां से। ये टू पावर ट्वेंटी एट क्या है, सीक्वेंस नंबर है ना, सीक्वेंस नंबर फील्ड कितने बिट का था, ट्वेंटी एट बिट का, तो ये क्या है, टोटल सीक्वेंस नंबर। और ये twenty five into ten power six क्या है, ये बैंडविड्थ है। <coughs> हम्म, ठीक है। अब एक बात बताओ यार, तो रैप अराउंड टाइम का, यदि रैप अराउंड टाइम का मैं जनरलाइज फॉर्मूला एक लाइन में बता दूं तो क्या होगा भाई, टू पावर ट्वेंटी एट क्या है, ये सीक्वेंस नंबर है, सीक्वेंस नंबर फिर ट्वेंटी एट बिट का है, टोटल सीक्वेंस नंबर। तो रैप अराउंड टाइम का एक लाइन का फॉर्मूला क्या होगा, total sequence number divide by, ये क्या था, twenty five into ten power six bandwidth, bandwidth बस। लेकिन एक ही ध्यान रखना है आपको कि जो बैंडविड्थ है वो किस में होनी चाहिए, byte per second. This is really very very important. ये सबसे जरूरी है कि भाई बैंडविड्थ किस में होनी चाहिए मेरे पास, बाइट पर सेकंड में होनी चाहिए, ये मिस मत कर देना बस। इजी है ना यार, क्लियर है बात, बताओ फटाफट भाई। ये फॉर्मूला मिल गया कि नहीं मिला, इस क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं इजीली हम। चलो एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये gate 2018 में पूछा गया यार, दो मार्क्स का। क्या टू मार्क्स की इस क्वेश्चन की औकात है, बताओ फटाफट भाई। क्या बोला है, consider a long live TCP session with an end to end bandwidth of 1 Gbps, 10 power 9, ये 10 पावर 9 है bits per second. Okay, the session starts with a sequence number of 1 2 3 4। Session कहां से स्टार्ट होता है, 1 2 3 4 से। The minimum time in seconds rounded to closest integer before this sequence number can be used again. ये कह रहा है ये sequence number can be use again, तो इसका मतलब क्या कह रहा है, ये पूछा रैप अराउंड टाइम, कितने टाइम में सीक्वेंस, यदि मैंने किसी सीक्वेंस नंबर से स्टार्ट किया है तो कितने टाइम में सारे सीक्वेंस नंबर क्या हो जाएंगे, खत्म। अब यदि किसी भी क्वेश्चन में सीक्वेंस नंबर नहीं गिवन है तो सीक्वेंस नंबर कितना होगा भाई, two power, sequence number by default कितने बिट का है, थर्टी टू बिट का, तो टोटल सीक्वेंस नंबर कितने होंगे, टू पावर थर्टी टू। बताओ आंसर फटाफट, एक लाइन का क्वेश्चन है। रैप अराउंड टाइम क्या है, total sequence number divide by bandwidth, total sequence number divide by bandwidth.
बताओ फटाफट, इसका आंसर बहुत सिंपल है, कैलकुलेशन करो भाई फटाफट। 34.35, वेरी गुड वेरी गुड। <clears throat> क्या बात है यार, एक लाइन में तो बताया ना क्या है ये, रैप अराउंड टाइम ही पूछ रहे हैं ना। क्या है रैप अराउंड टाइम का simple formula? Total sequence number divide by bandwidth. बस ये ध्यान रखना है कि ये बैंडविड्थ किसमें कन्वर्ट करनी है आपको, बाइट पर सेकंड में करनी है, यदि बाइट पर सेकंड में नहीं है तो। अब यार सीक्वेंस नंबर कहीं गिवन नहीं है तो डिफॉल्ट सीक्वेंस नंबर कितने का लेंगे, two power thirty two, thirty two bit का लेंगे, तो टोटल सीक्वेंस नंबर कितने होंगे, two power thirty two divide by bandwidth क्या है, ten power nine bits per second. Byte में करेंगे तो क्या करेंगे, बिट में डिवाइड बाई एट, एट। तो यार मेरे पास ये क्या होगा, eight into two power thirty two और डिवाइड बाई टेन पावर नाइन। कितनी वैल्यू आ रही है भाई, थर्टी फोर पॉइंट थ्री फाइव। तो क्लोजेस्ट इंटीजर क्या होगा मेरे पास, थर्टी फोर सेकेंड। <coughs> क्लियर है बात? बताओ भाई, कोई दिक्कत परेशानी क्या इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में है यार? सिंपल सी बात है, आसानी से हो गया। और ये टू मार्क्स का क्वेश्चन था। <laughs> लॉजिक समझ में आ गया तो इजीली क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। यहां से शॉर्टकट मिल गया कि भाई रैप अराउंड टाइम क्या होगा, ये हो जाएगा रैप अराउंड टाइम का फॉर्मूला। आगे बढ़ जाएं। अब यार ये क्वेश्चन जो है ना, ये क्वेश्चन नंबर थ्री है यार, ये क्वेश्चन लास्ट ईयर पूछा गया था यार टू मार्क्स का, gate 2022 में, 22 में टू मार्क्स का क्वेश्चन था। क्वेश्चन समझ लो क्या कह रहा है। क्वेश्चन में क्या मिला है, क्लोजेस्ट इंटीजर। वैसे इसकी रेंज गिवन थी, ठीक है, ये देखो भाई question number three, consider data transfer using TCP over a one Gbps link. Bandwidth given है वन जीबीपीएस, जीबीपीएस तो यार ten power nine bits per second है ये भी। हमेशा क्या करना है, बैंडविड्थ को बाइट पर सेकंड में कन्वर्ट करना है। Ten power nine divide by eight byte per second. आगे क्या है, assuming that maximum segment life time, life time कितने गिवन है, सिक्सटी सेकंड। तो यार लाइफ टाइम कितने गिवन है यहाँ पे, सिक्सटी सेकंड। आगे क्या गया, minimum number of bits required for the sequence number field of TCP header to prevent the sequence number space from wrapping around during MSL, maximum segment lifetime. कह रहा है यानी लाइफ टाइम में सीक्वेंस नंबर रिपीट ना हो उसके लिए कितने सीक्वेंस नंबर चाहिए। तो यार इसके लिए तो अभी एक लाइन का फॉर्मूला लिखा है ना, क्या लिखा है, ये लिखा है minimum number of bits required in the sequence number field to avoid wrap around within the lifetime, log base to lifetime into bandwidth, log base to log base to lifetime into bandwidth. Number of bits required in the sequence number field to avoid wrap around, avoid wrap around within the lifetime क्या है, equal to log base two lifetime into bandwidth. तो यार हमारे पास log base two life time कितनी है मेरे पास, सिक्सटी, बैंडविड्थ का ध्यान रखना कितनी, ten power nine divide by eight, eight से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, ये सेवन पॉइंट फाइव आएगा ना, आठ सत्ते छप्पन, सेवन पॉइंट फाइव।
Log base two seven point five into ये टेन पावर नाइन कर सकते हैं हम। तो इसका देखना भाई थर्टी टू पॉइंट एट आएगा ये एग्जैक्ट वैल्यू। इसकी अपर बाउंड्री कितनी होगी, थर्टी थ्री। चेक करके बताओ भाई थर्टी टू पॉइंट एट ही आ रहा है क्या, बताओ भाई फटाफट। तो यार एक बार बताओ, ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का क्या ये टू मार्क्स का मतलब कंसेप्ट यदि आपको क्लियर है ना यार, और सबने मिस्टेक पता है कहां करी थी, सबने क्या किया था, यहां पे हमारे पास लाइफ टाइम इंटू बैंडविड्थ तो पता होगा, लेकिन बैंडविड्थ क्या थी टेन पावर नाइन, तो यहां पे टेन पावर नाइन इंटू सिक्सटी कर दिया। बैंडविड्थ को बाइट पर सेकंड में कन्वर्ट नहीं किया। लेकिन हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी यहां से टीसीपी क्या है, बाइट स्ट्रीम प्रोटोकॉल है, हर एक बाइट को एक सीक्वेंस नंबर असाइन हो। क्लियर है भाई बात? फटाफट बताओ फटाफट, क्लियर है? <laughs> ये क्वेश्चन क्यों छोड़ के आए थे यार, काश मुझसे पढ़ लिए होते पहले तो <laughs> टू मार्क्स आपके आ गए होते। मेरा कोई स्टूडेंट इसको गलत नहीं करके आया था, बिकॉज मैं हमेशा यही, देखो मैं यही एग्जाम्पल, ये तीसरा एग्जाम्पल आज कराना स्टार्ट किया है जब से गेट में आया है। ये वाला एग्जाम्पल गेट का पहले ही आ चुका था, ये कराता हूँ। <laughs> एक ये एग्जाम्पल कराता हूँ, क्यों, इसमें भी आंसर क्या है, बिट्स पर सेकंड में। ये क्वेश्चन, ये एग्जाम्पल पिछले दस साल से करा रहा हूँ यार कंप्यूटर नेटवर्क में। क्यों? क्योंकि मुझे ये पता था कि गेट वाले एक ना एक दिन क्या करेंगे, खेलेंगे, वो बैंडविड्थ बिट पर सेकंड में देंगे और स्टूडेंट्स क्या हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। तो मैं अपने नोट्स में ये एग्जाम्पल दस साल से करा रहा हूँ, यही एग्जाम्पल, इसलिए उसका आंसर भी याद था ना। मैंने ट्वेंटी एट की जगह टू पावर थर्टी एट लिख दिया था, लेकिन कैलकुलेशन टेन पॉइंट सेवन थ्री लिखी थी। <laughs> क्यों लिखी थी? कैलकुलेशन याद हो गई है <laughs> कि टेन पॉइंट सेवन थ्री आएगा इसका आंसर। और ये आप देख रहे हो ना ये वाले यार, इसकी ये कितना आएगा, ये two power thirty two divide by ten power six, चार हज़ार दो सौ चौरानवे पॉइंट नाइन सिक्स। इसकी कैलकुलेशन भी कैसे हो गई, याद हो गई, रट गई दिमाग में। तो ये एग्जाम्पल मैं करा रहा हूँ, तो ये सारी चीज़ें मैं पहले से ही मतलब कराता हूँ नोट्स में। ये एग्जाम्पल अभी नोट्स किया है। तो बिट्स पर सेकंड वाला ये मेरा पहला एग्जाम्पल होता था कि फ्यूचर में कभी ना कभी ऐसा पूछेगा, और उसने पूछ लिया, और पूछ लिया तो जिनको नॉलेज थी वो करके आ गए, बाकी सब रह गए। नहीं तो ये कुछ सवाल में कुछ है ही नहीं यार। टू मार्क्स है, बताओ भाई टू मार्क्स का कोई सवाल है क्या?
हाँ देखो कंसेप्ट यदि आपने अच्छे से कवर किया है ना यार, तो कभी भी आपको डिफिकल्ट नहीं। अब यार पता है क्या, चलो मैं कुछ और बताने वाला, छोड़ो। <laughs> इसका सॉल्यूशन तो मैंने, ये 38 बिट था ना कितने की, लेकिन हमारे पास तो 32 बिट का है भाई। 38 बिट का फील्ड की, ये क्या बोल रहा है कि मिनिमम सीक्वेंस नंबर कितने का होना चाहिए, 38 बिट का। लेकिन सीक्वेंस नंबर तो कितने बिट का होता है, 32 बिट का होता है। तो सर उसको काट के 38 कर दें क्या? नहीं कर सकते। तो इस वैसे जरूरत नहीं है तो इसलिए हम इसको बता भी नहीं रहे, लेकिन अदरवाइज इसकी पूरी कहानी मैं समझा सकता हूँ कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कि सिक्स बिट हम एक्स्ट्रा हैं उनको कैसे मैनेज करेंगे और फिर कैसे प्रॉब्लम करेंगे और ये वाली प्रॉब्लम ना आए। लेकिन वो ये वाली प्रॉब्लम ना हो, बिकॉज सीक्वेंस नंबर तो मैं बढ़ा नहीं सकता, सीक्वेंस नंबर बढ़ा नहीं सकता। टू पावर थर्टी टू है तो टू पावर थर्टी टू रहेंगे। ऐसा नहीं थोड़ी कर सकता हूँ कि सीक्वेंस नंबर फील्ड को कट करके टू पावर थर्टी एट कर थर्टी एट बिट का कर दूँ ना। <laughs> सिक्स बिट पैडिंग, पैडिंग से काम नहीं चले। हाँ सिक्स बिट ऑप्शन से ले सकते हैं, लेकिन ऑप्शन से लेके क्या करोगे? क्या सीक्वेंस नंबर चेंज, तो सीक्वेंस नंबर फिर ज्यादा कर दोगे टू पावर थर्टी एट ना, सीक्वेंस नंबर वही रहेगा। वो लंबी कहानी है, उसमें हम जाते नहीं है, ठीक है, अदरवाइज समय लग जाएगा। और गेट के लिए रिक्वायरमेंट भी नहीं है अभी, वो जनरल नॉलेज के लिए है, कभी मौका मिलेगा तो बताएंगे जरूर, ठीक है। चलो भाई, बिकॉज computer network यार इतना बड़ा सब्जेक्ट है ना, मतलब आप सोच नहीं सकते, इतने सारे कंसेप्ट हैं, इतने सारे टॉपिक हैं, इसीलिए मतलब स्टूडेंट्स को लगता है कि यार ये बड़ा सब्जेक्ट तो छोड़ देते हैं। लेकिन दोस्तों इससे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट जो है ना कोई है नहीं। एक बार फुल computer network आपने पढ़ लिया ना, फुल computer network, आप सब्जेक्ट के दीवाने हो जाओगे। बाकी सब्जेक्ट को आप बोलोगे बाकी सब्जेक्ट मेरी सेकंड प्रायोरिटी बन गया है, सिर्फ computer network फर्स्ट प्रायोरिटी है, इसी को पढ़ना है और इसी को पढ़ाना है। <laughs> हाँ मैराथन क्लास लेंगे, मतलब ये आपका one of the favourite subject बन जाएगा। एक बार आप तसल्ली से अभी Crash Course के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, कोई बात नहीं है, Crash Course के लिए कम पढ़ लो जितना जरूरी है एग्जाम के लिए, लेकिन एक बार इस सब्जेक्ट को पूरा एक एक टॉपिक सारा जरूर पढ़ना, ये मैं स्पेशली आपको रिकमेंड कर रहा हूं। जिस दिन आपने पूरा सब्जेक्ट पढ़ लिया ना, फर्स्ट से लास्ट तक एक एक पॉइंट पढ़ लिया, ठीक है, तो वो अलग एक फील आ जाएगी मतलब आपको, और आपका ये one of the favourite subject बहुत इंटरेस्टिंग है, हर चीज लॉजिकल है, कुछ रटना नहीं है सब्जेक्ट में, सिर्फ समझना है। आपको कहानी समझ में आ गई तो फिर आप हीरो बन गए। और मेरे पढ़ाने का स्टाइल तो आपको पता ही है भाई, क्रिप्टोग्राफी सिलेबस में नहीं है, ठीक है, पढ़ाने का स्टाइल तो पता है, मैं बिल्कुल बेसिक से एकदम स्टार्ट करते हैं और डीप में घुस जाते हैं एडवांस में, जिससे कि आपको कोई डिफिकल्टी ना हो। बेसिक भी क्लियर कराते हैं और एडवांस भी। और किसी भी कंसेप्ट को सिंपल बनाना है, आपको कंसेप्ट ही ना लगे। अब एक बात बताओ यार, ये कंसेप्ट जो था हमने सिखा दिया आपको, आ गया, और ये टू मार्क्स का क्वेश्चन जो आया था इसमें कुछ नहीं था, लेकिन जिसको नहीं आता था वो गलत करके आया है।
कुछ लोगों ने तो किया ही नहीं, और जिन्होंने किया है वो गलत करके आए नाइन्टी परसेंट। तो ऐसा नहीं कोई क्वेश्चन बहुत, एक आध क्वेश्चन की तो मैं बोलता नहीं हूं, एक आध क्वेश्चन डिफिकल्ट हो सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस ऐसे हैं कि जो कंसेप्ट यदि क्लियर है तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो इसलिए हमेशा कंसेप्ट पे क्या करना है, फोकस करना है, ठीक है। अरे सुनील यार ये तो मैंने लिख दिया ना, एक बार बताओ ये <laughs> यार ये टेन पावर नाइन है ना, इसको अराउंड टू पावर क्या लिखेंगे, थर्टी लिख देंगे भाई, ten power three two power three, ये सेवन पॉइंट फाइव है, एट है, तो इसको क्या लिखना पड़ेगा, टू पावर थ्री के अराउंड, टू पावर थ्री टू पावर तीस, टू पावर थर्टी थ्री, तो thirty two bit thirty three bit का हो जाएगा, थर्टी टू पॉइंट एट एग्जैक्ट आएगा। लेकिन यहां से भी आप अंदाजा लगाया भाई, ये ten power nine two power thirty के और ये seven point five two power three के, तो तीस और तीन तैंतीस बिट आ जाएगा। <clears throat> कितना आसान हो गया ना यहां से, क्लियर है? हाँ, नोट्स भी आपको मिलेंगे भाई, मेरे कंप्यूटर नेटवर्क के शॉर्ट नोट्स भी मिलेंगे, बाकी सब सब्जेक्ट के मिलेंगे, आ, शायद आ, आ, कल या परसों में अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। और कंप्यूटर नेटवर्क का मतलब जो हैंड रिटन नोट्स है वो मैं ही बना रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छे से आपको मिलेगा। आ, सारे पॉइंट्स उसमें हमने लिखे हैं जो भी अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ठीक है, चलो थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल सेम टाइम सात से नौ बजे दूसरे टॉपिक के साथ। Okay, so thank you, bye bye.